अस्सलाम वालेकुम readers, welcome to classic entertainment channel, जहां हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए नॉवेल dil tumpe haare का last-Part। Part 1 आप लोग इसका पढ़ चुके होंगे और जिन्होंने नहीं पढ़ा उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में जो है वो link दे रही हूँ part-1 का। आप लोग जल्दी से part-1 भी रीड कीजिए और इसके बाद फिर आइएगा last-Part की तरफ। तो जल्दी से फिर last-Part को स्टार्ट करते हैं। आपको पू-, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये नॉवेल बहुत पसंद आने वाला है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसका last-Part।
मुझे तो ऐसी ही बात लगी, तभी तो आपने अभी तक मेरा नंबर सेव नहीं किया। वो एक्चुअली मैं करने ही लगी थी, तो करें? जी अभी करती हूँ। वैसे आपने बॉस को ये क्यों कहा कि वो पलवशा को अपनी सेक्रेटरी रखें? फरियाल को लगा था कि बॉस ने खिज़र के कहने पर पलवशा को वापस अपॉइंट किया है और एज अ सेक्रेटरी रखा है। मैंने तो बस उनको जॉब वापस देने के लिए कन्विंस किया था, बाकी आपकी कज़न को किस पोस्ट पर रखना था, किस डिपार्टमेंट में रखना था, ये सब तो बॉस का ही डिसीजन, डिसीजन था। हम्म, once again thank you, thank you so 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 much, it really means a lot. खाली खुली thanks से काम नहीं चलेगा मैडम, आपको मुझे कॉफ़ी पिलानी होगी। डन हो गया, लंच टाइम में कॉफ़ी में मैं आपको कॉफ़ी पिलाऊंगी। डन हो गया, लंच टाइम मैं कैफ़े में आपको कॉफ़ी पिलवाऊंगी। फरियाल ने सोचा अगर कॉफ़ी पिलाकर वो उसका एहसान उतार सकती है तो इससे अच्छा भला क्या होगा। ऑफिस कैफ़े, हम किसी दूसरी जगह कॉफ़ी नहीं पी सकते? खिज़र के इस्तफसार पर फरियाल परेशान हो गई। एक्चुअली ऑफिस के अलावा मुझे कहीं भी अकेले जाने की परमिशन नहीं है, आउटिंग्स पर बस अपनी बहनों के साथ ही जाती हूँ। पलवशा ने सोच कर जवाब दिया तो खिज़र को बेसाख्ता डॉक्टर जोया याद आई। कितनी सेम है दोनों, स्ट्रेंज, खिज़र ने दिल में सोचा था। ओके नो प्रॉब्लम, हम आज लंच ब्रेक में ऑफिस कैफ़े में ही मिल लेते हैं। बिलाखिर वो मान गया और फरियाल ने सुख का सांस लिया। तुम दोनों का सैटरडे को ऑफ होता है या नहीं? उनके व्हाट्सएप ग्रुप थ्री थ्री मस्केटियर्स पर जोया का मैसेज मौसूल हुआ तो बेसमेंट से निकलते हुए पलवशा ने जवाब टाइप किया, हाँ ऑफ होता है। क्यों? फरियाल ने जवाबन मैसेज सेंड किया, क्योंकि कमिंग सैटरडे को हम तीनों बाहर जा रहे हैं। जोया का जवाब आया। कहाँ? अब की बार पलवशा और फरियाल का सवाल एक साथ आया था। वंडरलैंड। वाओ जुई, तुझे और कोई बचकाना जगह नहीं मिली थी? फरियाल ने घूरता हुआ इमोजी लगाकर पैगाम भेजा।
Wonderland, are you kidding me? बहन, तूने उधर क्यों जाना है? रोज़े में राइड्स पर बैठकर उल्टी हो जानी है। पलवशा ने लिफ्ट में दाखिल होते हुए कोफ से रिप्लाई किया। बस कर दो तुम दोनों, ज़्यादा नाजुक ना बनो। वंडरलैंड में बड़ों के लिए भी राइड्स होती हैं, वो जगह सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है। जोया ने चिढ़कर जवाब दिया। हाँ, और उन बड़ों वाली राइड्स पर हम दस हज़ार बार बैठ चुके हैं। अब तो लकी वन जाने पर वंडरलैंड को देख के ही बोरियत होने लगती है। फरियाल के जवाब पर जोया ने दांत पीसे। मैं कुछ नहीं सुन रही, हम तीनों कमिंग सैटरडे वंडरलैंड जा रहे हैं तो जा रहे हैं, that's it. अब बाकी बात डिटेल में रात को घर आकर बताऊंगी। जोया का जवाब पढ़कर पलवशा और फरियाल दोनों ने अपना सर पीटा था। वो ऑफिस कैफ़े में बैठी पिछले पंद्रह मिनट से उसका इंतज़ार करती शदीद कोफ्त का शिकार हो चुकी थी। बेजारी से उसने अपने अतराफ़ में निगाह दौड़ाई, क्योंकि रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा था, इसलिए कैफ़े में मामूल से बहुत कम रश था। सिर्फ चंद ही लोग मौजूद थे। क्योंकि वो एक मल्टीनेशनल कंपनी थी और वहाँ फॉरेनर्स भी काम करते थे, इसलिए कैफ़े रमज़ान में भी खुला हुआ था नॉन मुस्लिम्स के लिए। उसका खुद तो रोज़ा था, इसलिए वे ऑर्डर देने के लिए खिज़र के मुंतज़िर थे। बस बहुत हो गया, पिछले बीस मिनट से मैं यहाँ इंतज़ार कर रही हूँ और ये बंदा आ ही नहीं रहा। हद होती है। और एक तो मुझे भी पता नहीं क्या सूझी कि रमज़ान में कॉफ़ी की ऑफ़र कर दी। अफ्तार की ऑफ़र की होती तो कम अज़ कम ये बंदा वक्त पर तो आता। और चलो मैं तो हूँ ही बावली झली, सामने वाला भी लगता है बहुत ही डेस्परेट था जो लंच टाइम में कॉफ़ी पर मांग गया, या शायद ये रोज़े ही नहीं रखता। बेजारियत की इंतहा थी, तभी वो अपने आप से ही बातों में लगी पड़ी थी जब भी उसे सामने से खिज़र आता हुआ नजर आया। अस्सलाम वालेकुम। खिज़र ने कार की टेबल पर रखते हुए हशाश बशाश लहजे में उसे सलाम किया, जिसका फरियाल ने हौले से जवाब दिया और मेन्यू कार्ड उसकी तरफ बढ़ाया था। ऑर्डर कीजिए। वो उस पर वो उस बात पर आई जिसकी वजह से वो इस वक्त उसके सामने मौजूद थी। इतनी भी क्या जल्दी है, अभी तो मैं आया हूँ, कुछ टाइम मुझे आपके साथ तो गुजारने दें। वैसे भी मेरा रोज़ा है, मैंने कुछ नहीं लेना, मैं तो बस आपसे मिलने का ख्वाहिशमंद था, इसलिए कॉफ़ी पर मान गया। खिज़र ने सादगी से कंधे उचकाते हुए अपने साफ गो होने का भरपूर सबूत दिया, जबकि खिज़र की बात पर फरियाल ने कुछ खफा खफा लेकिन कंफ्यूज्ड नज़रों से उसे देखा। एक्सक्यूज़ मी, मेरा मतलब है कि क्या हम सिर्फ कॉफ़ी पीने के लिए ही मिल सकते हैं? I mean to से कि कुछ देर बातें कर लेने में कोई हर्ज तो हरगिज़ नहीं है। ऑफिस में लंच ब्रेक हाफ आवर की मिलती है।
खिज़र ने वजाहत देते हुए कहा, हालांकि उसे वजाहतें देने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ी थी, क्योंकि वो जिस भी लड़की के साथ वह गुजारने की कोशिश करता था, वो लड़की बग़ैर किसी वजाहत की तलब किए उसके साथ पर रजामंद हो जाती थी। लेकिन बाकी लड़कियों में और इस लड़की में फ़र्क था। कुछ तो ऐसा था जो उसमें जो उसे दूसरी लड़कियों से अलग करता था, मुनफरिद बनाता था। जी, मैं भी जानती हूँ कि ऑफ़िस ब्रेक आधे घंटे का होता है, लेकिन आप देर से आकर बीस मिनट ऑलरेडी ज़ाया कर चुके हैं। ना चाहते हुए भी फरियाल के मुंह से शिकवा निकल गया और वो ज़बान दांतों तले दबा कर रह गई, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि खिज़र को पता चले कि वो पिछले बीस मिनट से उसके इंतज़ार में बैठी है। लेकिन अब अब बेवकूफ़ी में वो उसे ख़ुद ही इस बात से आगाह कर बैठी थी। ओ आई सी, तो इस बात पर ख़फ़ा हैं आप। I am extremely sorry for coming late, आपको इंतज़ार करना पड़ा। एक्चुअली मैंने अपने भतीजे को डॉक्टर के पास लेकर जाना था, डॉक्टर के यहाँ से उसको घर छोड़कर सीधा यहाँ आया हूँ, बट स्टिल आपको इंतज़ार करवाने के लिए I am so sorry. Khizar को न जाने क्यों मगर ये बात जानकर एक अजीब सी खुशी महसूस हुई थी कि वो उसका इंतज़ार कर रही थी, लेकिन फिर उसकी खफगी के ख्याल से उसने फ़ौरन माज़रत करते हुए उसे देर हो जाने की वजह बताई। It's okay, family comes first, आप सॉरी मत करें। उसकी पूरी बात सुनकर फरियाल फ़ौरन से नरम पड़ गई। अच्छा फरियाल, अपने बारे में कुछ बताएं, मैं चाहता हूँ कि हम थोड़ा बहुत तो एक दूसरे के बारे में जान लें। I mean we are colleagues and friends as well. Khizar ने उसके चेहरे पर नज़र जमा कर उससे पूछा तो उसके यूँ मुसलसल देखने पर फरियाल कंफ्यूज हुई, लेकिन उसकी बात ने उसे जी भर कर हैरान भी किया। ये हम फ्रेंड्स कब बने? उसने दिल में सोचा, लेकिन बोली नहीं। हम्म I got certified as a chartered accountant from Tabani School of Accountants और मेरी कज़न पलवशा, हम दोनों ने वहीं से पढ़ा है और यहाँ एज एन इंटर्न जॉब कर रहे हैं। हम्म that sounds good and what about your family? मेरी एक जुड़वा बहन है, पर वो इस फील्ड में नहीं है, टोटली डिफरेंट फील्ड में है। हमारी बहुत स्वीट सी फैमिली है जिसमें बाबा, मामा, मैं, मेरी बहन, मेरी कज़न पलवशा, मेरी ताई अम्मी और मेरी दादो, हम सब साथ रहते हैं। अपने घर वालों का जिक्र करते हुए फरियाल के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी और खिज़र उसके चेहरे पर पड़ने वाले डिम्पल में कहीं खो सा गया। अब आपकी बारी, आप बताएं अपने बारे में, अपनी फैमिली के बारे में। ज़ोया ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। मैं, मेरी फैमिली में बस मेरा बड़ा भाई है और मेरा भतीजा। पेरेंट्स की बचपन में ही डेथ हो गई थी और मेरे बड़े भाई जिनका बेटा है वो और उनकी मिसेस की कुछ साल पहले एक हादसे में। अपने भाई भाभी के जिक्र पर उसके चेहरे पर एक तकलीफ़ दे एहसास उभरा था। वैसे मेरा एक बेस्ट फ्रेंड भी है, वो भी मेरी फैमिली का पार्ट है। मेरा भाई, मेरा भतीजा और मेरा बड्डी, बस इन्हीं तीन लोगों के गिर्द घूमती है खिज़र सुल्तान की ज़िंदगी।
Oh, I am so sorry to hear about your brother and his wife, Faryal ने अफसोस करते हुए कहा। कुछ देर के लिए टेबल पर खामोशी सी छा गई। आप इस सैटरडे को मेरे साथ चलेंगी? मेरा भतीजा भी होगा मेरे साथ, वो आपसे मिलकर यकीनन बहुत खुश होगा, खिज़र ने यकदम ही कहा। एक्चुअली मुझे इस सैटरडे को ऑलरेडी कहीं जाना है। वैसे अगर जाना नहीं भी होता तो भी मैं अपनी बहनों के अलावा किसी के भी साथ जाना सही नहीं समझती। I hope you will understand. Faryal ने सहूलत से इनकार किया था। हम्म, नो प्रॉब्लम। उसके जवाब पर खिज़र खासा नाउम्मीद हुआ था। पता नहीं क्यों पर उसका दिल इस लड़की के साथ वक्त गुजारने का ख्वाहिशमंद हो रहा था, लेकिन वो लड़की इसमें दिलचस्पी ही नहीं ले रही थी और ऐसा खिज़र सुल्तान के साथ पहली बार हो रहा था। मामू मामू, आज हम लोग डॉक्टर हरमाइनी के पास गए थे। खिज़र, शोज़ब और अरसल दो दरिया के एक पुरसुकून से माहौल वाले रेस्टोरेंट में बैठे अफ्तार कर रहे थे। साथ ही जावियान भी था। जब जावियान ने चहकते हुए अरसल को बताया, वाओ, फिर तो आज जावी बहुत खुश होगा। जी, बहुत ढेर सारा खुश। शीजी चाचू बताए है, डॉक्टर हरमाइनी को मैंने और खिज़र चाचू ने वंडरलैंड जाने के लिए भी मना लिया है। अब हम सैटरडे को वंडरलैंड जाएंगे, आप, मैं, खिज़र चाचू, अरसल मामू और डॉक्टर हरमाइनी। अब की बार जावियान ने शोज़ब को खुशी खुशी बताया। उसकी खुशी दीदनी थी। पता नहीं वो एक ही मुलाकात में क्यों उस डॉक्टर का इतना दीवाना हो गया था। शोज़ब ने दिल में सोचा, जावी मेरी जान, आप खिज़र चाचू और अरसल मामू को साथ ले जाना, मुझे काम से जाना है सैटरडे को, मैं नेक्स्ट टाइम चलूँगा। खिज़र का बिल्कुल भी मूड नहीं था वापस से उस बदतमीज़ मगरूर डॉक्टर से मिलने का, तो उसने प्यार से जावियान को समझाना चाहा। नो नो नो, आप चलेंगे, आप तीनों चलेंगे। अब मैं आप तीनों से फॉर एवर वाला कुट्टी हो जाऊंगा अगर कोई एक भी नहीं गया तो। जावियान ने खाने से हाथ रोकते हुए मुंह फुलाकर कहा। शेजी, क्या काम है तुझे सैटरडे को? छोड़ना ब्रो, एक दिन काम को डिले कर दे। जावी कौन सा रोज़ रोज़ ऐसी जिद करता है। अरसल से जावियान का उतरा हुआ चेहरा देखा ना गया, इसलिए फ़ौरन बोला। अरसल की बात पर शोज़ब सोच में पड़ गया। वो अपना पूरा दिन एक ऐसी लड़की के साथ हरगिज़ नहीं गुजार सकता था जिससे उसको पहली ही मुलाकात में चिढ़ हो गई थी, पर वो जावियान को भी अफसरदा नहीं देख सकता था, इसीलिए उसे हाँ करनी ही पड़ी। शोज़ब के हामी भरने पर जावियान बहुत खुश था और जावियान को देखकर वो तीनों जब ही अरसल की नज़र सामने वाली टेबल पर पड़ी और फिर उसकी नज़रें वहीं ठहर सी गईं।
क्या पूरा मेन्यू कार्ड ऑर्डर करने का इरादा है? बहन, अल्लाह को मान, पेट है कि बरमो बरमूदा ट्रायंगल जिसमें खाना जाकर गायब हो जाता है। जोया को ऑर्डर देते सुनकर पलवशा ने दबी आवाज़ में दांत पीस कर कहा, जिस पर फरियाल ने बमुश्किल अपनी हंसी कंट्रोल की। वो तीनों अफ्तार करने दो दरिया आई थीं और आज की ट्रीट पलवशा की तरफ से थी, उसकी नौकरी बच जाने की खुशी में, क्योंकि बकौल विशा के उसने मन्नत मांगी थी कि अगर उसकी और सारिम की नौकरी बच गई तो वो दो भूखों को खाना खिलाएगी और उसकी नज़र में उसकी बेस्ट फ्रेंड से ज़्यादा भूखा तरीन तो कोई नहीं था। पूरा दिन भूखी रहने के बाद इतना सा खाना तो मेरा हक बनता है। जी तोड़ मेहनत करती हूँ मैं हॉस्पिटल में, तुम लोग क्या जानो। जोया ने अपना रोना रोया। ओ बस कर दे, तू तो सिर्फ जी तोड़ मेहनत करती है, मैंने तो आज कमर तोड़ स्टंट किया है, मुझसे ज़्यादा मसलूम फ़िलहाल कोई नहीं इस टेबल पर। जोया का रोना बीच में ही रोककर पलवशा ने अपना कारनामा सुनाया था। हैं? क्या मतलब? कौन से स्टंट्स? फरियाल ने हैरत से उससे पूछा तो पलवशा ने स्टोर रूम में होने वाला पूरा सीन उन दोनों के गोश गुजार कर दिया, जिसे सुनकर जोया को हंसी का दौरा पड़ गया, जबकि फरियाल ने अपना सर पीट लिया था। अल्लाह अल्लाह विशा, तू पागल है क्या यार? एक के बाद एक भंड मारे जा रही है, वो भी और किसी के साथ नहीं बल्कि सीधा कंपनी ओनर के साथ। क्या बनेगा बहन तेरा? फरियाल ने हमेशा की तरह पलवशा की अकल पर मातम किया था। वो कंधे उचका कर रह गई। जब ही पलवशा को किसी की नज़रों की तपिश अपने चेहरे पर महसूस हुई, उसने उस सिमत देखा। उसका बॉस अरसलान अहद खान सामने वाली टेबल पर बैठा उसको घूर रहा था। उसके साथ दो लड़के और एक बच्चा भी था। अरसलान के घूरने पर पलवशा ने भी उसको घूरा। वो हमेशा इस रूल को फॉलो करती थी कि जब कोई आपको घूरे तो बदले में उसे उससे ज़्यादा घूरो, फिर सामने वाला खुद ही शर्मिंदा होकर नज़रें हटा लेता है। लेकिन पलवशा यूसुफ को शायद पता नहीं था कि अगर वो शेर है तो सामने वाला सवा शेर। पलवशा की घूरियों का अरसलान पर कोई असर नहीं हुआ था। वो ढीठों की तरह उसे मुसलसल देख रहा था। अब पलवशा को तप चढ़ती जा रही थी। अजीब इंसान है, ऑफिस में भी ऐसे घूरता रहता है जैसे मैंने उससे कर्ज लेकर खाया हो, और यहाँ भी पता नहीं मसला क्या है इस बंदे के साथ। हम्म पलवशा ने दांत पीसते हुए सोचा और सर झटका था। दूसरी तरफ उसके चेहरे की तासुरात से न जाने क्यों पर अरसल खूब लुत्फ़अंदोज़ हुआ था। उसे पलवशा का तपा हुआ चेहरा देखकर बड़ा मज़ा आया था। अरसल की घूरियों को नज़रअंदाज करके उसने अपनी तवज्जो अपने फ़ोन की तरफ मबजूल की, जो मुसलसल वाइब्रेट हो रहा था। उसने फ़ोन खोलकर देखा तो सारिम के मैसेजेस आ रहे थे। वो उससे कल मिलने का कह रहा था। कल हफ्ता था और उन लोगों का ऑफिस से ऑफ होना था, इसलिए वो पलवशा को कहीं लेकर जाना चाहता था ताकि इतने दिनों से जो दोनों के बीच नाराज़गी चल रही है वो ख़त्म हो सके।
सारिम के मैसेजेस पढ़कर पलवशा सोच में पड़ गई, क्योंकि कल ही तो जोया ने भी आउटिंग का प्लान बनाया था। अब वो किसको इनकार करे और किसके साथ जाए, वो बुरी तरह शशपंज में पड़ गई थी। दोनों में से जिसको भी मना करती उससे ही नाराज़ हो जाना था। जोई, कल का कितने बजे तक का सीन करना है वंडरलैंड का? पलवशा ने ज़ोर से पूछा। यार दोपहर तक चलेंगे, फिर कुछ देर वहाँ गुजार कर अफ्तार करके घर आ जाएंगे। जोया ने बर्गर की बाइट लेते हुए उसे बताया तो वो पुरसोच अंदाज में बस सर हिला कर रह गई। ऐसा करना, तुम लोग घर से पहुँच जाना वंडरलैंड, मैं कुछ देर में सारिम के साथ तुम लोगों को ज्वाइन कर लूँगी, ठीक है? पलवशा ने डरते डरते कहा, क्योंकि जानती थी कि आगे से रद्द अमल शदीद आएगा। सारिम कहाँ से आ गया बीच में कबाब में हड्डी? उसे किसने इनवाइट किया? सारिम वारिम कोई नहीं आ रहा और तू भी अपने हमारे साथ जा रही है, बस that's it, मैंने कह दिया तो कह दिया। जोया ने साफ इनकार किया। जोया ठीक कह रही है विश, ये हम तीनों बहनों की आउटिंग है, तो तू सारिम को क्यों बीच में ला रही है? मुझे शदीद चिढ़ है उस बंदे से, फरियान ने साफ गोई से कहा। यार तुम लोग बिला वजह उससे चिढ़ती हो, जबकि जानती हो कि ना तो मैं तुम लोगों को नाराज़ कर सकती हूँ, ना उसकी नाराज़गी सह सकती हूँ। हमारा इतने दिन से झगड़ा चल रहा है, अब जाकर वो खुद मुझे मनाने की कोशिश कर रहा है। कल एक ही दिन उस ऑफिस से ऑफ है, फिर कब लेकर जाएगा वो मुझे, खुद ही बताओ तुम लोग। देखो ना, प्लीज़ नाराज़ मत हो, मैनेज कर लेते हैं यार थोड़ा। मैं उससे मिलकर उसको जल्दी ही घर भेज दूँगी, बाकी का सारा टाइम हम तीनों अकेले ही गुजारेंगे, प्लीज़। पलवशा ने मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए उन दोनों को मक्खन लगाया। अच्छा बस कर मासूमियत, अब इस ऐसी मीसनी शक्ल मत बना। अजीब, ले आना सारिम को, पर अगर वो एक घंटे से ज़्यादा वहाँ रुका ना तो फिर तेरा ब्रेकअप मैं खुद करवाऊंगी, विशा सुन ले। जोया ने कांटे की नोक पलवशा की तरफ करते हुए धमकाया तो उसने धूल निकलते हुए मुस्कुरा कर इस बात में सर हिलाया। उसके लिए इतना ही बहुत था कि वो दोनों मान गई थी। खिड़की से सूरज की रोशनी छन कर आती सीधे उसके मुंह पर गिर रही थी और वो अपना बजता हुआ अलार्म कोई चौथी बार बंद करने ही वाली थी कि अचानक से उसके जहन में बिजली की तरह एक ख्याल कूंदा और वो करंट खाकर उठी। आज तो हफ्ता था, आज तो उसने सारिम के साथ बाहर जाना और फिर वहाँ से वापसी में जोया फरियाल के साथ भी। उफ, कितना लंबा दिन गुजरने वाला है, पलवशा ने बेड पर औंधे मुंह लेट कर सुस्ती से सोचा। लेकिन फिर मरता क्या ना करता के मजाक उठ ही गई। अब आज के दिन का सबसे अहम मसला जो कि हर लड़की को दरपेश होता है, पहनने को कपड़े नहीं, रखने को जगह नहीं, पूरी की पूरी वार्डरोब भरी पड़ी रहती है कपड़ों से, लेकिन कहीं जाने की बात आए तो कपड़े ही नहीं होते। अब वो वार्डरोब से तीन चार ड्रेसेस निकाल कर शीशे में खुद से लगाते हुए चेक कर रही थी। बिलाखिर आधे घंटे की तगोदौ के बाद वो कपड़े मुंतखब करने में कामयाब हो ही गई।
शावर लेकर बाहर आने के बाद जब उसने फ़ोन उठाकर देखा तो उसके बॉस का मैसेज आया हुआ था। वो उसको आज ओवर टाइम के लिए ऑफिस बुला रहे थे। उसे खूब तप चढ़ी। सारे वर्कर्स का ऑफ है तो मैं किस खुशी में जाऊं? छोड़ विशा, मैसेज ही सीन ना कर, पलवशा ने खुद से कहा और फ़ोन चार्जिंग पर लगा कर तैयार होने लगी। न्यूड ब्राउन कलर की लिपस्टिक और मस्कारे के अलावा उसने कुछ नहीं लगाया। वो इतने में भी जानती थी कि इतनी अच्छी लग रही थी कि सारिम हैदर की आंखें नहीं हटने वाली थी। अभी वो अपनी सैंडल के स्ट्रैप्स ही बांध रही थी कि उसके फ़ोन पर हिटलर कॉलिंग लिखा आने लगा। उफ, आखिर इन्हें मसला क्या है? छुट्टी वाले दिन भी सुकून नहीं लेने देते। पलवशा ने कोफ से फ़ोन की स्क्रीन को देखा, लेकिन फिर दिल पर पत्थर रखकर फ़ोन उठा लिया। हेलो मिस पलवशा, मुझे मंडे को जो हमारी मलेशिया की कंपनी से होने वाली डील है उसकी फ़ाइल चाहिए। आपको ऑफिस आना पड़ेगा। I know it's an off day but Monday वाली मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए हर चीज़ पहले से चेक करके रखना चाहता हूँ। <clears throat> Phone उठाते ही अरसल ने खड़ाक से अपना हुक्म सुनाया तो पलवशा ने दांत पीस कर फ़ोन कान से हटाकर फ़ोन की स्क्रीन को घुमा। जी सर, वालेकुम अस्सलाम, उसने आहिस्ता से कहा तो दो पल के लिए अरसल खामोश सा होकर रह गया। उसे नहीं याद था कि उसने आखिरी बार फ़ोन पर किसको सलाम किया था। सर, मेरी कल रात से बहुत शदीद तबीयत ख़राब है। ऐसा लग रहा है जैसे आंखों के आगे दुनिया घूम रही है। बिल्कुल भी नहीं उठा जा रहा। डॉक्टर को दिखाया था, उन्होंने दो दिन का बेड रेस्ट बोला है। मैं कोशिश करती हूँ कि हिम्मत करके कुछ देर तक आ जाऊँ, पर अगर देर हो जाए तो गुस्सा नहीं करिएगा प्लीज़। पलवशा ने आवाज़ में दुनिया भर की नकाहत समूह के बड़ी मुश्किल से जुमला मुकम्मल किया। उसकी आवाज़ इतनी कमज़ोर थी कि अरसल को उसकी फ़िक्र होने लगी। वो एक दिन में इतनी ज़्यादा बीमार हो गई, कहीं उसे डस्ट एलर्जी तो नहीं थी? ओ गॉड, और मैंने उसे बेसमेंट में भेज दिया था। शिट, अरसलान को खुद पर गुस्सा आया। नो मिस पलवशा, आप मेडिसिन लेकर रेस्ट करें। फ़ाइल का अगर पीडीएफ है तो वो सेंड कर दें, आने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी इतनी तबीयत ख़राब है तो घर पर रहें और अपना ख्याल बस घर पर रहें। बोलते बोलते अरसल एकदम रुका। वो क्यों उस लड़के की इतनी फ़िक्र कर रहा था? वो उसकी सिर्फ एक एम्प्लॉय ही तो थे है। उसने जल्दी से बात ख़त्म करके फ़ोन रख दिया। पलवशा उसके अधूरे जुमले पर कुछ हैरान सी हुई, लेकिन फिर सर झटक कर सैंडल पहनकर दुपट्टा ठीक से ओढ़ने लगी। दुपट्टा ओढ़ कर वो जोया के रूम में गई तो देखा वो तैयार हो चुकी थी, बस खुद पर परफ्यूम स्प्रे कर रही थी और फरियाल भी उसी की ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपने बालों में क्लिप लगा रही थी। हाँ भाई लैला, आ गया तुम्हारा सो कॉल्ड मशरूम? जोया ने उसे देखकर पूछा। हाँ नीचे ही है वो, चलो साथ निकलते हैं, पलवशा ने जोया की तैयारी पर नज़र डालकर कहा।
देख विशा, मैं तुझे बता रही हूँ, अगर एक घंटे से एक मिनट भी लेट आई तो हमारे पास तो फिर एक हफ्ते तक मुझसे बात करने का तो सोचना ही मत। फरियाल ने बाल पीछे कमर पर डालते हुए उसे याद दहानी करवाई। एक्स टू, जुहैर ने बेझट से कहा। अच्छा अच्छा मेरी अम्मियों, आ जाऊंगी, अब चलो तो। अल्लाह अल्लाह करके तीनों घर के दरवाजे तक पहुंची तो जोया ने सारिम को घूर कर, जबकि फरियाल ने संजीदगी से सवाल सलाम किया, जिस पर उसने सर को खम करके जवाब दिया और पलवशा की गाड़ी में बैठने के बाद गाड़ी आगे बढ़ा दी। एक आंख नहीं भाता मुझे एक अनखजूरा, पता नहीं विशी को इसमें क्या दिखता है। जोया ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए फरियाल से कहा। मोहब्बत अंधी होती है डियर, फरियाल ने गहरी सांस लेकर कहा और खिड़की से बाहर देखने लगी। सारिम पलवशा को लेकर समंदर किनारे ले आया था, क्योंकि दोनों का ही रोज़ा था तो रेस्टोरेंट जाने का फ़ायदा नहीं था। समंदर किनारे वो दोनों बैठे थे। सुबह का वक्त था, इसलिए ठंडा ही माहौल था। विशा, इतने दिनों से हमारे बीच जो ये नाराज़गी चल रही है, मैं चाहता हूँ कि हम इसको ख़त्म करें, क्योंकि इससे ना तो मैं चैन से रह पा रहा हूँ और ना तुम, दोनों ही बेचैन हैं। सारिम, बात सिर्फ नाराज़गी की नहीं है, मैं बेचैन और परेशान दूसरी वजह से भी हूँ। पलवशा ने पाँव को गीली ज़मीन पर फेरते हुए कहा। दूसरी कौन सी वजह? तुम जानते हो अच्छे से, फिर भी अनजान बनते हो। पलवशा ने शिकवा कुना नज़रों से उसे देखा। उसकी बेचैनी की वजह उसके आए दिन आने वाले रिश्ते थे, जिनसे वो शदीद खौफजदा थी, क्योंकि उसकी मम्मा उसकी अब कहीं बात पक्की करना चाहती थी, लेकिन सारिम था कि समझता ही नहीं था। देखो ऋषि, जो चीज़ अभी पॉसिबल ही नहीं उसको मैं कैसे पॉसिबल कर सकता हूँ? मेरी अम्मी को मनाना दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम है, और फिर फुप्पो भी तो कोशिश नहीं करती उनके दिल में जगह बनाने की। क्या मतलब है तुम्हारा? मेरी मम्मा कितनी कोशिश करें, तुम्हारी अम्मी अपने दिल में न जाने कितने सालों से मेरी मम्मा के लिए बुग़्ज़ लिए बैठी हैं। उस पर भी मेरी मम्मा उनसे बहुत अच्छे से मिलती हैं, क्योंकि वो उनकी भाभी हैं। और अब भी तुम चाह रहे हो कि वो वो ही झुकती चली जाए। मैं इतनी खुदगर्ज नहीं हूँ सारिम हैदर कि अपनी मोहब्बत के लिए अपनी माँ को झुका दूँ। पलवशा ने दो टोक अंदाज में उसे कहा और सामने देखने लगी। देखो, किसी एक को तो झुकना ही पड़ेगा, वरना हमारा रिश्ता नहीं हो सकेगा। सारिम की बात पर पलवशा ने तड़क कर उसे देखा। ताली एक हाथ से नहीं बजती सारिम, जब तक तुम्हारी अम्मी अपने दिल में हमारे लिए जगह नहीं बनाएंगी तब तक मेरी मम्मा कितनी ही कोशिश करने कोई फ़ायदा नहीं। अच्छा छोड़ो इस बात को, अभी ये बातें करके मूड स्पॉइल ना करो, अभी हम अपनी बातें करते हैं। कितने अच्छे बात तो ऐसे बैठे हैं। सारिम के लापरवाही से कहने पर पलवशा उसे बस देख कर रह गई।
तुम्हारे इस नॉन सीरियस बिहेवियर की वजह से मुझे जोया फरियाल कहती हैं कि तुम मेरे लिए संजीदा नहीं हो, बस टाइम पास कर रहे हो मेरे साथ। पलवशा ने दुखी होते हुए उसे बताया। दूसरों की बातों को इग्नोर किया करो तुम, बस मुझ पर और मेरी बातों पर ध्यान दिया करो, सारिम ने उसकी आंखों में देखकर कहा। जोया और फरियाल लकी वन मॉल पहुंच गई थीं। इस मॉल के अंदर ही एक वंडरलैंड बना हुआ था जहां बच्चों और बड़ों सबके लिए राइड्स थीं। वो जगह कराची के हर बच्चे के लिए वंडरलैंड ही थी। चल फरी, पहले थोड़ी शॉपिंग कर लेते हैं, फिर वंडरलैंड में जाएंगे। जोया फरियाल का हाथ पकड़कर आगा नूर के आउटलेट में ले गई। फरियाल को कपड़े देखने में लगाकर जोया ने फ़ोन पर खिज़र को मैसेज किया। कल ही उससे नंबर लिया था ताकि उनके पहुंचने पर कांटेक्ट कर सके। We'll be there in just ten minutes. Khizar का जवाब पढ़कर जोया मुतमईन हो गई। अब उसको सबसे बड़ा मौका सर करना था, यानी कि फरियाल को खिज़र और जावियान का बताना था। फरी, मैंने तुझे कुछ बताना है। रात को ही बताना था ये, पर बस बातों में लगकर भूल गई, जोया ने थूक निकलते हुए कहा। हम्म बोल, अब कौन सा नया कारनामा अंजाम दे दिया तूने? फरियाल ने कपड़े देखते हुए मसरूफ़ से अंदाज में कहा। यार वो वो मेरे कुछ गेस्ट आएंगे जिनसे मैंने तुझे और विशा को मिलवाना है। उन गेस्ट की वजह से ही वंडरलैंड जैसी जगह को सिलेक्ट किया है, जोया ने आहिस्ता आहिस्ता कहा। हैं, ये कैसे बचकाना गेस्ट हैं भाई जिनको मिलने तो वंडरलैंड आई है? तेरे मेहमान क्या छोटे बच्चे हैं? फरियाल ने आंखें घुमाकर कहा। बच्चे नहीं, बच्चा, जोया ने जवाब दिया। क्या मतलब? फरियाल ने नासमझी से उसे देखते हुए पूछा। फरियाल के पूछने पर जोया ने जावियान के साथ की दोनों मुलाकातें उसके गोश गुजार कर दी। जोई, तुम ऐसे कैसे सिर्फ दो मुलाकातों में किसी फैमिली के साथ आउटिंग प्लान कर सकती हो? पता नहीं कौन है, कैसे हैं, तुम इतनी स्टूपिड क्यों हो? जोया की बात सुनकर फरियाल को खूब तप चढ़ी। यार फरी, वो बच्चा इतना मासूम था और उसके पेरेंट्स भी नहीं हैं। उसने इतने प्यार से मुझसे कहा, मेरा दिल पिघल गया, मैं ना नहीं कर सकी। सदा की जज्बाती जोया ने रोहान सी होकर कहा तो फरियाल ने अपना सर ही बीट लिया। तो अब कब आएगा तुम्हारा वो मासूम बच्चा? कब तक हम वेट करेंगे उसका? फरियाल ने चिढ़ते हुए पूछा तो जोया ने बताया कि बस पहुंचने ही वाले हैं वो लोग। फरियाल उसको घूर कर कपड़े के स्टैंड की तरफ बढ़ गई। मैं बहुत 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 एक्साइटेड हूँ, आज हम डॉक्टर हरमाइनी के साथ राइड्स पर बैठेंगे, जावियान ने गाड़ी से उतरते हुए कहा तो अरसल ने उसकी खुशी को बगौर देखा। एक बात तो बताओ चैम्प, तुम्हें उस डॉक्टर में ऐसा क्या दिखा जो तुम उससे इतना ऑब्सेस्ड हो गए हो। अरसल ने उसको गोद में उठाकर उसके फूले फूले गाल खींच कर कहा। She is pretty, Zaviyan ने शर्मा कर कहा तो अरसल, खिजर और शोज़ब ने हैरत से पहले उसे देखा और फिर एक दूसरे को देख ज़ोरदार कहकहा लगाया। ये तो बचपन से ही हम पर जा रहे हैं, खिजर ने हंसते हुए आंख दबाकर कहा तो शोज़ब ने उसे घूरा। तुम दोनों ही इतने हुस्न परस्त हो, मैं तो कभी यूं एक नज़र में किसी का दीवाना नहीं हुआ। शोज़ब सुल्तान का दिल इतना नरम नहीं है कि कोई यूं ही फतह कर ले। अरसल और खिजर का पिछला रिकॉर्ड ऐसा ही था, दोनों की गर्लफ्रेंड्स की एक लंबी लिस्ट थी। चलो भाई, बहुत तारीफ़ें सुन ली डॉक्टर हरमाइनी की, अब तो देखना ही पड़ेगा उन्हें, अरसल ने लकी वन मॉल में दाखिल होते हुए कहा। जोया ने क्योंकि सेकंड फ्लोर पर आने का कहा था तो खिजर उन लोगों को लेकर सेकंड फ्लोर पर आ गया। लिफ्ट से बाहर निकलते ही सामने बने आगा नूर के आउटलेट पर खिजर और जावियान को एक साथ जोया नज़र आई तो जावियान भागकर जोया के पास गया। हरमाइनी, जोया, जावियान ने जोया के पास पहुंचकर उसे खुशी से आवाज़ दी तो जोया ने मुड़कर पीछे देखा। पीछे ही खिजर आ रहा था और खिजर के साथ वही उस दिन वाला वो बदतमीज़ आदमी था और एक और कोई था, लेकिन ये तीसरा बंदा जोया को काफ़ी जाना पहचाना सा लगा था। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर हरमाइनी, कैसी हैं आप? खिजर ने जोया के पास पहुंचकर खुश अखलाकी से उससे मुखातिब किया, जिस पे उसने भी अखलाकन मुस्कुरा के उसका हाल पूछा। ये मेरे दोस्त हैं अरसलान अहमद खान, जावियान के डियरेस्ट मामू, और ये तो आपको याद ही होंगे, इनसे तो आप फर्स्ट डे मिली ही थी। मेरे बड़े भाई शोज़ब सुल्तान, खिजर ने तारुफ का फरीज़ा अंजाम दिया। नहीं, मुझे नहीं याद ये, एक्चुअली मेरे पास रोज़ ना जाने कितने पेशेंट्स आते हैं, सबकी फैमिलीज़ की शक्लें थोड़ी याद रहती हैं। जोया ने शोज़ब को कतन इग्नोर करते हुए कुछ इस अंदाज़ में कहा कि अरसल को अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए मुंह दूसरी तरफ करना पड़ा। जोई, बता मुझ पर ये ऑलिव ग्रीन कलर अच्छा लगेगा ज़्यादा या ये मैरून वाला? फरियाल की मसरूफ़ सी आवाज़ पर उन चारों ने पलट कर उसकी तरफ देखा, जहां वो दो ड्रेसेस अपने हाथ में लिए खड़ी कंफ्यूज सी शक्ल बनाए हुए थी। जहां फरियाल को देखकर खिजर खुशगवार हैरत में डूबा, वहीं खिजर को देखकर फरियाल शौक रह गई। और खिजर तो खिजर, उनके साथ वो उस दिन वाला लड़का भी खड़ा था जो उनके घर पलवशा के रिश्ते के लिए आया था, जिस पर पलवशा मैडम ने जूस फेंकने का कारनामा अंजाम दिया था। क्योंकि फरियाल एक इंटर्नी थी और इतने जूनियर वर्कर्स का ऑफिस के ओनर से आमना सामना होना नामुमकिन ही होता है, इसलिए फरियाल नहीं जानती थी कि अरसल ही उनके ऑफिस का बॉस है। जब भी वो कुछ शौक सी थी कि सबकी नज़रें खुद पर मरकूज़ पाकर वो एकदम नर्वस हुई, जिसे देखकर जोया जल्दी से उसके नज़दीक हुई थी। ये फरियाल है मेरी बहन। उसने फरियाल को ड्रेसेस नीचे करने का इशारा देते खुशदिली से उसका तारुफ करवाया तो जवाबन उन तीनों ने उसे हेलो कहा था।
हरमाइनी, ये तो बिल्कुल आपकी जैसी प्रीटी हैं। जावी एकदम उसका हाथ पकड़े पुरजोश अंदाज में जोया से मुखातिब हुआ तो उसकी इस हरकत पर वो सारे ही मुस्कुरा दिए, जबकि फरियाल बेचारी झेप गई थी। सच में वो वाकई प्रीटी है। खिजर ज़ेर लब बड़बड़ाता गोया अपने भतीजे की तायीद कर गया था। हरमाइनी, चले ना, हम चलते हैं। जावी अपनी पसंदीदा राइड पर बैठने को बेचैन हुआ तो उसका हाथ खींचकर पुरजोर अंदाज में बेसब्रा सा बोल उठा, जोया ऐसा करो तुम चली जाओ, मैं कुछ देर में तुम्हें ज्वाइन करती हूँ, इतनी देर में विशा भी आ जाएगी। उस क्यूट से बच्चे को देखकर वो बेसाख्ता ही उसे जाने का बोल गई तो वो परेशानी से उसे देखने लगी। वो फरियाल को यूँ अकेला छोड़कर जाने में हिचकिचा रही थी, जबकि वो तीनों मर्द हजरात फ़िलहाल खामोश ही थे कि खिज़र ने अपनी खामोशी तोड़ डाली। मिस जोया, आप जावी के साथ चली जाएं, मैं फरियाल के साथ यहीं पर हूँ। वैसे भी हम अजनबी नहीं हैं, एक ही ऑफिस में काम करते हैं, तो इतना तो फरियाल मुझ पर ट्रस्ट करती हैं कि उन्हें मेरी मौजूदगी से कोई इशू नहीं होगा। क्यों, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? अपनी बात की तायीद उसने फरियाल से भी चाही तो वो झट इस बात में गर्दन हिला गई। वो सच कह रहा था, वाकई उसे खिज़र की मौजूदगी से कोई मसला नहीं था। तुम जाओ जोया, हम तुम्हें कुछ देर में ज्वाइन करते हैं। फरी के नरमी से इजाज़त देने पर वो सर हिलाती गोया जाने को तैयार हो गई थी। वैसे भी उसे वो तीनों काफ़ी मुहज़्ज़ब लगे थे। हाँ, शोज़ब कुछ खड़ूस सा था, लेकिन वो बदनज़र हरगिज़ नहीं था। याहू, हम चल रहे हैं। इजाज़त मिलने पर जावी ने ज़ोरदार अंदाज में नारा मारा तो उसकी खुशी में वो सारे ही खुश हो गए। वैसे भी उन्हें उसी की खुशी ज़्यादा अजीज़ थी। जब भी वो तीनों जावियान के साथ आगे की जानिब बढ़ गए तो खिज़र फरियाल के पीछे ही शॉप में दाखिल हो गया। आप यकीनन ईद की शॉपिंग कर रही हैं। उसकी झिझक दूर करने को वो दोस्ताना अंदाज में बोला था तो वो मुस्कुरा कर फ़कत सर इस बात में हिला गई। आएँ फिर हम दूसरे आउटलेट पर चलते हैं, यहाँ कैजुअल ड्रेसेस ज़्यादा हैं। नरमी से कहते उसने फरियाल के हाथ से शर्ट्स लेकर वहाँ मौजूद सेल गर्ल को पकड़ाई और उसका हाथ पकड़े उसे लिए वहाँ से निकलता चला गया। जबकि खिज़र के इस कदर इस्तेहकाक जताते अंदाज पर फरियाल का दिल बेइख्तियार ही ज़ोरदार अंदाज में धड़कने लगा था। वो उसे अपनी पसंद के आउटलेट में लाया और फिर उसने अपनी ही पसंद से उसे दो इंतहाई खूबसूरत ड्रेस ख़रीद कर दिए थे। एक ब्लैक मैक्सी नुमा फ्रॉक थी, जबकि दूसरा एप्पल ग्रीन कलर का ड्रेस शर्ट ट्राउज़र था, जिसके ऊपर एक लॉन्ग अपर भी था। दोनों ही ड्रेसेस पर हल्का फुल्का काम बना हुआ था, जो फरियाल को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। वो उसकी दिलाए ड्रेसेस पर खुश हो रही थी और वो उसके चेहरे पर खुशी के रंग देख खुद भी खुश होता। हर थोड़ी देर में उसके चेहरे पर एक मोहब्बत भरी नज़र डालकर हटा लेता था, ताकि वो गैर आरामदेह ना महसूस करे। ये क्या कर रही हो? उसे बैग से पैसे निकालते देख खिज़र अचंभे में घिरे गोया हुआ।
ड्रेसेस की पेमेंट कर रही हूँ, मेरी ड्रेसेस की पेमेंट मुझे ही करनी है। मसरूफ़ अंदाज में कहते उसने बैग से वॉलेट निकाला ही था कि खिज़र ने उसके हाथ से वॉलेट उचक लिया, जबकि उसकी इस हरकत पर वो शदीद निगाहों से उसे देखने लगी। ये ड्रेसेस मैंने दिलवाई हैं तो इसकी पेमेंट भी मुझे ही करनी है। इस्तेहकाक जताते खिज़र ने उसका वॉलेट फरियाल के हाथ से उचकते वापस उसके बैग में डाल दिया। लेकिन मेरी ड्रेसेस के पैसे आप क्यों देंगे? आपने मेरी शॉपिंग में मदद की जिसकी मैं मशकूर हूँ, लेकिन मुझे पेमेंट तो करने देना प्लीज़, अच्छा नहीं लगता। वो आजिज़ी से बोली तो खिज़र सीने पर बाजू लपेटे संजीदगी से उसे देखता दो कदम उसके नज़दीक होता उसकी आंखों में झांकते हुए गोया हुआ। क्या अच्छा नहीं लगता? मेरा साथ या मेरा हक जताना? या फिर सिरे से आपको खिज़र सुल्तान ही पसंद नहीं है? अपने सवालात की बौछार और गंभीर अंदाज से वो उसे अच्छा खासा बौखला गया था। आप क्या कह रहे हैं खिज़र? वो बेचारी पल में रोने जैसी हो गई थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर मुकाबिल की इन सब बातों का मकसद क्या है। मैं ये कह रहा हूँ मुस्तकबिल की मिसेस खिज़र सुल्तान कि आप बहुत मासूम हैं। प्यार से उसकी नाक को दबाकर छोड़ दे वो हाथ बढ़ाकर उसकी गाल को चूमती लट को कान के पीछे उड़स गया। ये मुझे जेलस फील करवा रही थी। उसके दाएं कान में नरम सी सरगोशी करते वो उसे सटपटाने पर मजबूर कर गया था। फरियाल का उसके पुरशोक नज़रों में देखना मुहाल हुआ तो वो उसे नज़र चुरा कर तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ गई, जबकि खिज़र खूबसूरती से मुस्कुराते ड्रेसेस का बिल बनवाने काउंटर की जानिब बढ़ गया था। आपके साथ दो लड़के और थे। शॉप से बाहर निकलते वो कुछ झिझक कर गोया हुई। एक तो आपके बॉस थे अरसलान खानज़ादा और दूसरे मेरे भाई शोज़ब सुल्तान थे। दरअसल मेरे बड़े भाई के साथ सर की बहन की शादी हुई थी, सो इस तरह हमें रिश्तेदारी भी लगती है। लेकिन उन दोनों के अचानक इंतकाल के बाद जावी हम सब की ज़िम्मेदारी बन गया है। जोया की उसकी दोस्ती एक हादसे की बदौलत हुई और उसकी खुशी के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। खिज़र अपनी बोल रहा था, जबकि वो बेचारी उस लफ्ज़ पर अटकी थी कि उस दिन रिश्ते वाला लड़का उनका बॉस था और यकीनन ये बात विशा के इल्म में नहीं थी। जावी अपनी पसंदीदा राइड पर बैठा वक्फे वक्फे जोया को देख पुरजोश अंदाज में अपना हाथ हिला रहा था, जबकि जवाबन वो भी उसे हाथ हिलाकर मुस्कुराते हुए देख रही थी। दूसरी तरफ अरसलान खानज़ादा उससे कुछ फासले पर खड़ा जावी के मुख्तलिफ अंदाज से मोबाइल में पिक्चर्स ले रहा था। ये विशा की बच्ची न जाने कहाँ रह गई है। वो हौले से बड़बड़ाती उसे मैसेज करने ही लगी थी कि अचानक ही उसकी नज़र लड़कियों के जमघटे पर गई। उन सब का जोश व खरोश देख लग रहा था जैसे वहाँ कोई सेलिब्रिटी आया हो। मेरी बला से कोई भी सेलिब्रिटी हो या आसमानी मखलूक, न जाने लोग क्यों एक आम इंसान को लेकर इतना पागल हो जाते हैं।
ज़ेरे लब बड़बड़ाते वो चंद कदम आगे बढ़ी ताकि विशा को देख सके, क्योंकि उसका मैसेज आया था कि वो पहुंच गई है। इतने में एक लड़की हक, हल्का सा धक्का लगने पर एक साइड साइड पर हुई तो जोया की आंखें फटी की फटी रह गईं। जावी का करेले, जावी का कड़वे करेले जैसा चाचू उन सब के बीच खड़ा किसी को ऑटोग्राफ दे रहा था तो किसी के साथ सेल्फी बनवा रहा था। उन सबको निपटा कर वो तेज़ी से कोने की जानिब बढ़ गया और फिर जावी ने देखा कि वो अपने चेहरे को मास्क से कवर कर चुका था। ख्वामखा का शो ऑफ, पहले ही मुंह ढांप लेते जो अपने फैन से इतना चिपकना नहीं पड़ता। तौबा है भाई, लोगों को रमज़ान और रोज़े के तकद्दुस तक का ख्याल नहीं है। अपने अपने ख्यालात का बाआवाज़ बुलंद इजहार करती वो लापरवाही से आगे बढ़ गई, ये जाने बगैर कि शोज़ब सुल्तान न सिर्फ उसकी सारी बकवास सुन चुका था बल्कि उसे शररबार नज़रों से घूरता अरसल के जाने बढ़ गया था। बदतमीज़ औरत, तुम अब आ रही हो, उस घोचू को टखा नहीं सकती थी। सामने से आती विशा को देख वो गुस्से में बोलती उसके पीछे आते सारिम को नहीं देख पाई थी, जबकि वो उसके अल्फाज बासानी सुनने के बाद अब बेहद ख़राब मूड के साथ उसके सामने आया, लेकिन उससे पहले ही विशा उसका बाजू दबोचे उसे आंखें दिखा गई थी ताकि वो मज़ीद कोई गौहर अफशानी ही ना कर डाले। वैसे ही बड़ी मुश्किल से उनके बीच सब अच्छा चल रहा था। जोया ने ज़रूर उसका काम ख़राब करना था। जोया की बस मजाक की आदत है, प्लीज़ तुम बुरा नहीं मनाना। घबराहट छुपाकर ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए वो सारिम को वजाहत देती जोया को मज़ीद गुस्सा दिला गई। विशा मैं मैं चलता हूँ, तुम अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करो। जोया को मुकम्मल इग्नोर किए वो विशा से संजीदगी से मुखातिब होता तेज़ी से पलट कर वहाँ से निकला था, जबकि उन दोनों को साथ आते देख अरसलान खानज़ादा की तेवरी के बल गहरे होते गए थे। वो बीमारी का बहाना करते इस शख्स के साथ घूमने निकली हुई थी, जबकि दूसरी तरफ पलवशा कुछ फासले पर खड़े खूंखार तेवरों के साथ खड़े अपने बॉस को देख बुरी तरह बौखलाई थी। ये मेरे बॉस यहाँ क्या करें? अरसलान खानज़ादा की जानिब इशारा करते वो दबे दबे अंदाज में उससे मुखातिब हुई। यार वो मेरा न्यू फ्रेंड बना है जावियान, ये उसके मामू लगते हैं। वैसे अच्छा इत्तेफाक है कि ये तुम्हारे बॉस निकले। जोया काफ़ी खुश हो रही थी, जबकि पलवशा ने कड़वे करेले जैसा मुंह बनाया था। सारे इत्तेफाक मेरे साथ ही होते हैं। खैर फरी कहाँ है? उसने आस पास नज़रें दौड़ाई कि फरियाल दौड़ा कर फरियाल को ढूंढना चाहा। वो शॉपिंग कर रही थी, अभी आती होगी। खैर आओ, मैं तुम्हें जावी से मिलवाती हूँ। पुरजोश अंदाज में कहते वो उसका हाथ पकड़े उस जानिब बढ़ गई थी। साथ ही वो उसे उस बच्चे के बारे में मुख्तसरन बता भी रही थी। कातिल नज़रों से किसे देखा जा रहा है? शोज़ब जो भी उसके पास आकर ठहरा था, उसकी नज़रों के ताकुब में देखकर शरारत भरी संजीदगी से गोया हुआ तो अरसलान खानज़ादा ने गुस्से में सर झटक डाला था।
इस लड़की को जानते हो? जोया के साथ बातें करती विशा को इसी तरफ आते देख शोज़ब ने धीमे लहजे में इस्तफसार किया। मेरे ऑफिस में काम करती है, वो बेजार कुल अंदाज में बोला तो मास्क के पीछे शोज़ब सुल्तान के लब मुस्कुराहट में ढले थे। ये मुकम्मल तारुफ तो नहीं हुआ? उसके छिड़ते अंदाज पर अरसल ने उसे सख्त घूरी से नवाजा था, जबकि इस दौरान वो दोनों भी उनके करीब आ चुकी थीं। ऑफिस और घर से बाहर आप हर वक्त अपने सारिम हैदर के साथ ही पाई जाती हैं। वो चाह कर भी अपने लहजे की जलन पर काबू नहीं पा सका था, जबकि इस अल्फाज और अंदाज ने विशा को अच्छे से पतंगे लगाए थे। मिस्टर खानजादा, ये जगह ना ऑफिस है और ना ही मैं इस वक्त आपकी मुलाजिम हूँ, सो मेरी ज़ातियात में दखल अंदाजी करना बंद करें। मैं किसके साथ रहती हूँ, किसके साथ आती जाती हूँ, ये आपका कंसर्न नहीं है। जवाबन वो भी शोला उगलती आंखों से मुकाबिल को देखती अपने एक एक लफ्ज़ पर जोर देती गोया उसे बहुत कुछ जता गई थी। रोज़ेदारों, अल्लाह के प्यारों, रोज़े में झगड़े से परहेज़ करो। इससे पहले कि प्लेयर या पानीपत का मैदान बन जाता, जोया ने बीच में मुदाखलत की थी, जबकि वो दोनों ही एक दूसरे को कीना तोज़ नज़रों से देखते अलग अलग सिमत की जानिब चल दिए थे। इतने में जावी की राइड भी ख़त्म हो गई तो शोज़ब उसे लेने को आगे बढ़ गया था। इस विशा की बच्ची ने सारिम के साथ रह रहकर अपना मूड का सत्यानाश कर लिया। क्या ज़माना था जब ये मीठा बोलती थी। वो ख़ुद भी विशा के अक्सर रहते ख़राब मूड को लेकर परेशान थी। शा सारिम शादी के सिलसिले में बिल्कुल भी संजीदा नहीं लगता था। अगर उसे शादी करनी होती और वो विशा से सच्ची मोहब्बत करता तो अपनी माँ के आगे डट जाता, लेकिन वो तो हर मर्तबा कोई नया बहाना बनाकर विशा के कांधे पर बंदूक रख देता था। इसी वजह से घर का माहौल भी अक्सर ही टेंस रहने लगा था। उसने इस पल शिद्दत से दुआ की थी कि अल्लाह पाक उसकी प्यारी सी दोस्त की अंधी मोहब्बत की पट्टी जल्द उतार फेंके। एक के बाद एक राइड लेता जावी थप थकने लगा था और उसे भूख भी लगने लगी तो वो सब अपनी अपनी गाड़ियों में बारादरी के मशहूर रेस्टोरेंट की जानिब चल दिए थे कि रोज़ा भी बस खुलने ही वाला था। रोज़ा उन सब ने मिलकर साथ ही खोला था। इस दौरान जावी अपने चाचू और मामू को भूल उन तीनों के साथ बातों में मगन खूब ही चहक रहा था। ये जावी तो हमें भूल ही बैठा है, अरसल उसके रवैये पर हैरान सा हुआ था। अच्छी बात यह है कि वो कितने वक्त के बाद अब खुश नज़र आ रहा है। मैं तो कहता हूँ कि शोबी भाई, आप जावी की बात मानकर जोया से शादी कर ही डालें। इससे जावियान को उसकी हरमाइनी मिल जाएगी और लगे हाथों आपके हाथ भी पीले हो जाएंगे, वरना कुछ वक्त बाद तो आप सीनियर सिटीज़न की फहरिस्त में शामिल हो जाएंगे, वरना और तो यही खूबसूरत लड़कियां आपको अंकल अंकल कहकर बुलाएंगी। अफ्तारी से भरपूर इंसाफ करते खिज़र ने फर्राटे भरती ज़बान का गला शोज़ब के करारे थप्पड़ ने घोटा था, जो सीधा उसकी गद्दी को सलामी दे गया था।
क्या है भाई, बड़े होने का नाजायज़ फ़ायदा तो मत उठाएं। शुक्र है मेरी वाली ने नहीं देखा, वरना ख्वामखा बेइज्जती हो जाती। वो लोग अलग अलग टेबल्स पर बैठे थे और खिज़र उसी तनाजुर में ये बात कह रहा था, जबकि उन दोनों के कान मेरी वाली पर खड़े हो गए थे। ये मेरी वाली का क्या चक्कर है? अरसल ने उसके आगे से शौरमा की प्लेट उचकी थी। जालिम, ये ना करो प्लीज़, बड़ी भूख लगी हुई है। खिज़र ने झट मजलूम बनते रिक्कत आमेज़ अंदाज में दुहाई दी थी। शराफत से अपनी वाली का नाम फूटो, जब भी कुछ खाने को मिलेगा। शोबी के आंखें दिख, दिखाने पर उसने मिस्कीन सी शक्ल बनाकर फरियाल की जानिब देखा तो उन दोनों की नज़रें भी उन तीनों की जानिब उठी थीं। उसने जोया के साथ बैठी फरियाल की तरफ इशारा दिया था, लेकिन अरसल और शोबी उस लड़की को जोया समझे। उसकी पसंद जानकर जहां अरसल बेपनाह खुश हुआ था, वहीं शोज़ब के अंदर न जाने क्यों मगर सन्नाटे से उतर आए थे। मतलब खिज़र ने मुझे जांचने के लिए मेरी शादी जोया के साथ करने वाली बात की थी। खैर मुझे क्या, अच्छा है खिज़र इस लड़की से शादी कर ले, वैसे भी वो काफ़ी मुँह फट है, मेरे टाइप की बिल्कुल नहीं। इससे ज़ावी भी खुश हो जाएगा। वो ख़ुद को मुतमईन करता उन दोनों के साथ बातों में मशगूल हो चुका था, लेकिन उसकी नज़रें हर थोड़ी देर बाद लाशऊरी तौर पर हंसी मुस्कुराती जोया की जानिब ही उठ रही थीं। वो सुबह से अरसलान खानज़ादा की जानिब से मिला टास्क मुकम्मल करने में हलकान हो रही थी। उसका खाली पेट वैसे ही दिमाग बंद दिमाग उसका खाली पेट वैसे ही दिमाग चलना बंद हो जाता था। इस वक्त भी रोज़े की हालत में खाली पेट उसका दिमाग कम चल रहा था, जबकि ज़बान फर्राटे भर रही थी। ये शख्स मुझ मासूम के रोज़े के पीछे हाथ धोकर पड़ा हुआ है। अभी जो मैंने रोज़े की हालत में कोई नाजेबा लफ्ज़ उस सड़ू की शान में कह दिया तो फिर गया मेरा रोज़ा। मासूम शक्ल बनाए वो मुसलसल फाइल में लिखा मवाद लैपटॉप फाइल में सेव कर रही थी कि अचानक फ़ाइल सेव करने के चक्कर में डिलीट हो गई तो अपनी कई घंटों की मेहनत पर पानी फिरते देख उसे गोया सदमा ही लग गया। वो बुत की मानिंद बैठी बस स्क्रीन को देखे जा रही थी जब खान अरसलान खानज़ादा ने उसके कैबिन में कदम रखा था। मिस पलवशा, अरसलान खानज़ादा की पुकार पर वो टस से मस नहीं हुई, बल्कि यूं ही बैठी रही बगैर किसी रद्द अमल के, जबकि उसके इस एटीट्यूड को देख अरसलान खानज़ादा का दिमाग घूम गया। वो तेज़ी से आगे बढ़ा और झपट कर उसका बाजू दबोचे उसे एक झटके से उठाकर अपने सामने किया तो दूसरे ही लम्हे उसके आसाब को ज़ोरदार झटका लगा। विशा उसकी कुशादा सीने पर सर रखे पूरी तरह से रो दी तो अरसलान खानज़ादा का दिल उसे यूं टूटा फूटा देख डूब कर उभरा था। उसका वजूद हिचकियां भरते मुसलसल लरज़ रहा था। अरसलान खानज़ादा का हाथ बेसाख्ता ही उसके सर पर जाकर ठहरा था।
ऐसा ज़िंदगी में पहली मर्तबा हुआ था कि किसी लड़की के यूं करीब आ जाने पर वो घबरा उठा था, वरना उनकी हाई क्लास सोसाइटी में गले लगना और गाल से गाल मिलाकर प्यार देना एक आम बात थी। लेकिन पलवशा की नज़दीकी पर उसके अंदर अजीब तरह की हलचल सी मच गई थी और यही वजह थी उसके घबराने की। रोने से तबीयत बिगड़ जाएगी, प्लीज़ संभालो खुद को और बताओ कि आखिर हुआ क्या है। उसे खामोश ना होते देख नरमी से उसे शानों से थाम कर खुद से अलग करते अरसलान खानज़ादा ने उसे वापस कुर्सी पर बिठाया और ख़ुद उसके सामने पंजों के बल बैठ गया। उसके सुर्ख चेहरा और रोने के सबब भीगी आंखें एक लम्हे को उस पर कोई सहसा तारी कर गई थीं, लेकिन विशा की सिसकी ने उसे होश की दुनिया में ला पटका था। बताओ क्या मसला है, हम मिलकर हल निकालेंगे। सारे जहां की नरमी जैसे आज उसके लहजे में सिमट आई थी। कुर्सी की दोनों हत्तियों पर अपने हाथों का जोर दिए वो ऊंची नाक रखने वाला इंसान उसके कदमों में बैठा था। अपने सर्कल में काफ़ी खड़ूस मशहूर था। अगर कोई उसे यूं देख लेता तो यकीनन गश खा कर बेहोश हो चुका होता। मेरी सारे दिन की मेहनत बस एक लम्हे में बर्बाद हो गई। पर मुश्किल जुमला मुकम्मल करते एक मर्तबा फिर वो सिसक पड़ी तो अरसलान खानज़ादा ने हाथ बढ़ाकर उंगलियों की पोर से उसके आंसू बड़ी तवज्जो से समेटे थे। तो इसमें इतना हलकान होने वाली क्या बात है? फाइल्स के पलंदे को देख सारी बात समझते उसने अपना लहजा उसी की वजह से लापरवाह रखा ताकि उसे मज़ीद ये बात फील ना हो, लेकिन वो उसकी बात सुनते ही जैसे भड़क उठी थी। जब ही एक झटके से अपनी कुर्सी पीछे करके वो उसके और अपने बीच फासला बनाती तेज़ी से उठ खड़ी हुई। आप तो यही कहेंगे ना, और आखिर में काम ना करने पर मेरी इंसल्ट कर देंगे। एक तो मुझे इतनी सारी फाइल्स का डाटा सेव करने के लिए दे दिया, ऊपर से रोज़े की हालत में मुसलसल काम करने से मेरी तबीयत ख़राब होने लगी है, और अब आपको परवाह ही नहीं है। आप हमेशा ही मुझे टॉर्चर क्यों करते हैं? माना मुझसे उस दिन गलती हो गई कि मैंने उस दिन अनजाने में अरसलान खानज़ादा की ईगो को हर्ट कर दिया, तो क्या बदले में आप मुझे हर्ट ही करते रहेंगे? वो बुरी तरह अपने बहते आंसू हाथ की पुष्ट से रगड़ते चटकी थी, जबकि अरसलान खानज़ादा उसके दिल में अपने लिए पनपते इस कदर मनफी तासुर पर एकदम सन्नाटे में आया था। विशा की पहले ही तबीयत बिगड़ रही थी, ऊपर से गुस्सा करने और रोने से उसकी मज़ीद तबीयत बिगड़ी तो उसके बेजान होते हाथ पैरों से उसका साथ छोड़ दिया। नज़रों के सामने एकदम अंधेरा सा छाया और इससे पहले कि वो गिरकर अपनी चोट लगवा लेती, अरसलान ने सिरे से आगे होकर उसे पकड़ा तो वो बेजान शय की मानंद उसकी बाहों में झूल गई। पलवशा, उसकी नाजुक हालत के सबब अरसलान खानज़ादा का दिल जैसे मुट्ठी में कैद हुआ था। या प्लीज़ वेकअप, देखो जल्दी से उठ जाओ, तुम लड़ती झगड़ती अच्छी लगती हो, सो मुझसे लड़ लो लेकिन यूं मत करो। डैम it. हाल से बेहाल होता वो पल में पागल हो उठा था।
Call the doctor now, hurry up. Intercom पर उजलत और परेशानी की मिली जुली कैफियत में बोलते उसने रिसीवर यूं ही मेज़ पर पटका और विशा को एहतियात से बाजू में उठाए अपने ऑफिस के मुल्हका बने रेस्ट रूम में ले आया। एहतियात से उसे बिस्तर पर लिटाकर अरसलान खानजादा ने जल्दी से एसी ऑन ऑन किया। अब वो अपना कोट उतार कर फेंकते टाई की नॉट ढीली करता विशा के करीब बैठकर उसकी सर्द पड़ती हथेलियां सहलाने लगा था। अरसल, क्या हुआ बडी? डॉक्टर को क्यों? बाकी की बात उसके मुंह में दबी रह गई थी। उसके साथ आते चालीस साल डॉक्टर नासिर को देख वो जल्दी से विशा के पास से उठता उनके लिए कुछ फासले पर रखी कुर्सी उठाकर बेड के करीब रख गया, लेकिन इससे पहले वो विशा का शानों से ढलकता आंचल दुरुस्त करना नहीं भूला था, जबकि उसके इस कदर पज़ेसिव अंदाज को खिजर ने मुस्कुराती नज़रों से देखा था। बीपी काफ़ी लो है, इन्हें ड्रिप लगानी होगी। उसका चेकअप करते डॉक्टर नासिर ने ये बात अरसलान खानजादा को देखकर कही तो वो परेशान सा होता अपनी शेव रगड़ने लगा। डॉक्टर ये रोज़े से हैं। अरसलान खानजादा की परेशानी में कही बात पर वो नरमी से मुस्कुराए थे। यंग मैन, हमारे दीन में गुंजाइश रखी गई है, बात एक जान की है, अल्लाह माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। नरम गोई से कहते वो उसे लाजवाब कर गए। इन्हें क्लिनिक लेकर चलना होगा। वो अपना चेकअप का सामान बैग में वापस रखते मसरूफ़ अंदाज में बोले ही थे कि अरसलान खानजादा ने तेज़ी से उनकी बात काटी थी। आप ज़रूरी सामान यहीं मंगवा लें। अरसलान खानजादा की बात सुनकर वो सर इस्बात में हिलाते अपने मोबाइल से क्लिनिक में कॉल मिला गए और नर्स को मतलूबा सामान लाने की हिदायत करने लगे। ऑफिस की बिल्डिंग में अरसलान खानजादा ने स्टाफ के लिए एक जदीद अंदाज का क्लिनिक बनवाया हुआ था। उन्हें वहीं से बुलवाया गया था, जबकि उसकी विशा को लेकर इतनी परवाह करने पर खिजर ने मायने खेज नज़रों से फ़कत उसे देखा था, कहा कुछ नहीं था। खिजर ने फरियाल को मैसेज करके पलवशा की तबीयत खराबी का बता दिया था। डॉक्टर नासिर अपना काम करके वहाँ से वापस जा चुके थे, लेकिन नर्स उनके हुक्म के ताबे वहीं एक कोने में कुर्सी पर बैठी हुई थी, जबकि अरसलान खानजादा विशा के जर्द चेहरे पर नज़र जमाए सोफे की बैक से टेक लगाए टांग पर टांग रखे बेसुकून सा बैठा हुआ था। उसका बायां पैर मुसलसल हरकत करता उसकी टेंशन को जाहिर कर रहा था। खिजर जो उसकी हर हरकत को नोटिस कर रहा था, उससे अरसल की हालत बर्दाश्त नहीं हुई तो वो बोल पड़ा, एक एम्प्लॉय के लिए इतनी फ़क्र फ़िक्र तुझे मशकूक बना रही है। उसके बोलने का अंदाज़ बेशक संजीदा था, लेकिन आंखों से छलकती शोखी अरसलान खानजादा को एक आंख नहीं भाई थी।
बकवास बंद कर ले, वो मेरे ऑफिस में काम करते हुए बेहोश हुई है और तू कह रहा है कि मैं इसकी फ़िक्र भी नहीं करूँ। क्या बेहिस समझ लिया तुम सबने मुझे? वो बुरी तरह से भड़का था। पहले विशा और अब खिज़र ने कमोबेश एक ही बात करते उसके गुस्से का ग्राफ बढ़ा दिया था, जबकि खिज़र बेचारा हक धक उसके इस कदर हाश रिएक्शन पर उसे देखते अपनी बात की वजाहत देता कि खुले दरवाजे से परेशान चेहरे के साथ हवास बाख्ता फरियाल रूम में दाखिल हुई। क्या हुआ है विशा को? वो बेहोश पड़ी विशा को देख एकदम से रोने लगी तो खिज़र ने जल्दी से आगे बढ़कर उसे संभाला दिया। वो ठीक है, बस बीपी लो होने की वजह से बेहोश हो गई थी। जब तक ड्रिप ख़त्म होगी उस वक्त तक उसे होश आ जाएगा। फरियाल का हाथ पकड़कर साथ वाले सोफे पर बिठाते वो उसे तसल्ली देता नरम गोई से बोला और साथ पड़े ग्लास टेबल से टिश्यू उठाकर उसकी जानिब बढ़ा गया तो खिज़र के तसल्ली भरे अंदाज पर उसे कुछ ढारस मिली। उसने टिश्यू थाम कर नज़ाकत से अपना चेहरा साफ किया और हस्ब आदत सूसू करती नाक को बुरी तरह रगड़ डाला, जिसके नतीजे में उसकी नाक लाल हो चुकी थी। उसकी अचानक नज़र अरसलान खानज़ादा पर पड़ी तो वो बौखला कर उठ खड़ी हुई। सॉरी सर, मैंने परेशानी में आपको देखा नहीं। साथ वाले सिंगल सोफे पर बैठे अरसलान खानज़ादा से माजरत करते वो कुछ शर्मिंदा सी बोल रही थी। खिज़र की बात और थी, लेकिन सामने बैठा शानदार शख्स उसका बॉस था, जब भी वो लापरवाही दिखाने पर कुछ बौखला गई थी। It's okay miss Faryal, आप परेशान ना हो, बस कुछ बस कुछ स्ट्रेस और बीपी लो की वजह से बेहोश हो गई हैं, कुछ देर तक होश में आ जाएंगी। अरसलान खानज़ादा का अंदाज़ तसल्ली भरा था, लेकिन उसे तसल्ली नहीं हुई थी। <clears throat> वो परेशानी के आलम में सोफे से उठती विशा के करीब बेड पर बैठकर उसका हाथ पकड़ते होठों से लगा गई थी। उसके इस अमल को देख अरसलान के दिल में एक होक सी उठी थी। काश वो इस वक्त फरियाल की जगह होता। दिल की इस अनोखी सी फरमाइश पर वो घबरा उठा था। हालांकि कुछ देर पहले वो उसके इतने करीब थी कि उसके वजूद से अब तक विशा के वजूद की महक उठ रही थी। उसने अपनी नज़रें विशा के चेहरे पर जमा दी थीं, जबकि खिज़र की वारफ्तगी भरी नज़रें फरियाल के चेहरे पर टिकी थीं। इसी असना में सारिम हैदर भी आन पहुंचा और बेताबी से विशा की जानिब बढ़ा ही था कि फरियाल एकदम अपनी जगह से उठती उसके सामने आन ठहरी थी, गोया उसे विशा के पास जाने से रोका हो। क्यों आए हो यहाँ? ये जो आज इस हाल में है ना, इसकी वजह सिर्फ तुम हो। उसके सीने पर शहादत की उंगली का दबाव डाले फरियाल का लहजा जहरखंद हुआ था। फरी, बदतमीज़ी मत करो। सारिम ने उसकी इस हरकत पर उसे आंखें दिखाईं तो उसने तमस्खुराना अंदाज में हल्का सा कहका लगाया।
आप कुछ भी करते फिरें और कोई आपसे पूछगछ भी ना करे। जवाबन फरियाल का लहजा तेज़ हुआ था, जबकि सारिम की का चेहरा ज़ब्त की शिद्दत से सुर्ख पड़ने लगा था। सबकी मौजूदगी में उसका गुस्ताख लहजा सारिम को गुस्सा दिला रहा था, लेकिन वो मसलहतन उस पर अपना गुस्सा ज़ाहिर नहीं कर रहा था कि ये उसका ऑफिस था और सामने उसके बॉस बैठे थे। इस दौरान अरसलान और खिज़र खामोशी से उन्हें सुन रहे थे कि उन्होंने बीच में मुदाखलत करने की कोशिश नहीं की थी। शायद वो मामला समझना चाह रहे थे। आपकी वजह से कुछ अरसे से जानते हैं कि वो किस कदर स्ट्रेस में है। अरे सिर्फ यही क्या, पूरे घर का यही हाल है। आपने मोहब्बत तो कर ली, लेकिन आपकी बुज़दिली ने विशा को कहीं का नहीं छोड़ा। वो आपके हिस्से की जंग तन्हा लड़ रही है और आप नखरा दिखाने के अलावा कुछ नहीं कर रहे। या आज इन हालों पर आपकी वजह से है, समझे आप? आपकी मोहब्बत ने सिवाय टेंशन के उसे कुछ नहीं दिया है। एक हंसी मुस्कुराती लड़की को आपने किन हालों में पहुंचा दिया है और अब आ गए हैं दिखावा करने। इतने दिनों से वो जो विशा की हालत देखती आ रही थी, उसने वो फ्रस्ट्रेशन सारिम हैदर पर निकाल दी थी, जबकि वो इस सच के आईने को बर्दाश्त ना करते बुरी तरह से भड़क उठा था। बस बहुत हो गया, बहुत सुन ली मैंने तुम्हारी बकवास। ये मेरा और विशा का पर्सनल मैटर है, सो तुम इस मामले से दूर रहो। उसके इस तेज़ लहजे को बर्दाश्त ना करते खिज़र सुल्तान झट से उठता उन दोनों के दरमियान आया था। उसे कहाँ पसंद था कोई उसकी मोहब्बत पर गर्म नज़र भी डाले, कुजा के सामने वाला शख्स उससे सख्त बात भी करे। मिस्टर सारिम हैदर, आपका जो भी मसला है जाकर घर पर हल करें। अगर फरियाल नहीं चाहती तो आप इसकी बहन से नहीं मिल सकते, सो लीव now. Khizr सुल्तान ने बमुश्किल ज़ब्त करते उसे कड़े तेवरों के साथ वहाँ से जाने का बोल दिया था, क्योंकि वो देख चुका था कि अरसलान खानज़ादा के गुस्से का ग्राफ मुसलसल बढ़ने लगा था। उसकी भींची मुट्ठियाँ और ज़ब्त की शिद्दत से सुर्ख पड़ती लहू रंग आंखें उसके शदीद गुस्से का पता दे रही थीं। अगर वो इस वक्त गुस्से से फट पड़ता तो सारिम हैदर की खैर नहीं थी, जब भी उसने उसे यहाँ से भेजना मुनासिब समझा था। सारिम हैदर खिज़र को तो कुछ कह नहीं सकता था, लेकिन वो फरियाल पर कड़ी नज़र डाले तन फन करता वहाँ से निकल गया था। उसके जाने के बाद फरियाल ने अपने चेहरे पर दोनों हाथ फेर कर अपना गुस्सा ठंडा करना चाहा था। मिस फरियाल, प्लीज़ आप बैठ जाएं, पहले ही धान पानसी हैं, ऊपर से रोज़ा भी है आपका। ऐसे में अगर आप भी बेहोश हो गई तो हमारे पास एक्स्ट्रा बेड भी नहीं है। माहौल को हल्का फुल्का करने के लिए खिज़र ने यह बात बज़ाहिर संजीदगी से कही थी, लेकिन उसका अंदाज़ शरारत भरा था, जिसे महसूस करते फरियाल एकदम से नम आँखों से हंसी थी, जबकि वो इस हसीन मंजर को देखता मबहूत रह गया था। फरियाल ने खिज़र की नज़रों का इर्तिकाज़ महसूस किया तो वो झेप कर वापस विशा के पास जाकर बैठ गई, जबकि खिज़र उसका हया भरा गुरेज भाप कर बालों पर हाथ फेरता सरशार सा खुद भी वापस अपनी जगह पर विराजमान हो चुका था।
विशा और सारिम का क्या चक्कर है भाई? खिजर अरसलान खानजादा के करीब बैठता उसके कान में फुसफुसाया तो उसने उसे तंबी नज़रों से देखते खामोश रहने का इशारा दिया। वो फ़िलहाल इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करना चाहता था। उसे बस फरियाल को देखकर तकलीफ़ हो रही थी, जो अपने खरे जज्बों को बेदुरे इस शख्स पर उल्टा रही थी, जिसे उसकी कोई कदर नहीं थी। जोया की स्टाफ फ्रेंड का बर्थडे था तो वो चंद लड़कियाँ मिलकर उसका बर्थडे सेलिब्रेट करने डिनर के लिए बाहर आई हुई थी। केक कट करके हल्की फुल्की बातों के दरमियान वो लोग डिनर का वेट कर रहे थे कि जोया के नंबर पर जावी की कॉल आने लगी। आज सारा दिन मसरूफियत की वजह से वो उससे बात नहीं कर पाई थी, बस उसे एक टेक्स्ट में उसने अपनी मसरूफियत का बता दिया था। मगर अब दिन गुजरने के बाद जावी ने उसे कॉल कर डाली थी। जोया स्क्रीन पर नज़र डालकर फ़ोन उठाती, उन सबसे माजरत करती उनके पास से उठाई थी। कॉल रिसीव करते ही जावी ने पुरजोश अंदाज में उसे सलाम किया तो जोया के लम्हों पर मुस्कान खिलकर उसके हसीन चेहरे को मज़ीद दिलकश बना गई थी। इस मंजर को किसी ने दूर से बड़ी तवज्जो के साथ देखा था। कैसे हो जावी? उसके सलाम का जवाब देती जोया काफ़ी खुश नज़र आ रही थी। वैसे भी उसे बच्चे पसंद थे और जावी तो था ही बहुत क्यूट बच्चा। वो उसके लिए वक्त निकाल ही लेती थी, जिसे इस वक्त वो अपनी इंजॉयमेंट को कुछ देर के लिए पसे पुश डाल गई थी। आपके बगैर बहुत उदास हूँ। दूसरी तरफ से उसकी पसमुर्दा सी आवाज़ के बाद अचानक सिग्नल डाउन होने लगे तो वो एक नज़र स्क्रीन को देखती होटल से बाहर की तरफ निकल आई थी। अब कहो क्या बात कह रहे थे? उसने नरमगोई से कहते उसे दोबारा बात दोहराने का कहा। मैं कह रहा हूँ कि मैं बहुत उदास हूँ, हम फिर कब मिल रहे हैं? वो सच में उदास था और ये उदासी उसके बात करने के दौरान उसके लहजे से भी झलक रही थी। तुम्हारे चाचू और मामू किस मर्ज़ की दवाएं भाई? उनके साथ वक्त गुजारो, कोई कार्टून मूवी देख लो या फिर एक गेम खेलो। जोया एक के बाद एक मशवरा देती वॉक करती होटल के मेन एरिया में आ गई थी, जहाँ से लोग पार्किंग की तरफ जाते थे या फिर बाहर निकल जाते थे, जबकि दूसरी तरफ जाबी इन सब की मसरूफियात का बता रहा था। उसे इसी में जोया की अचानक नज़र शोज़ब सुल्तान पर पड़ी थी। अपनी किसी साथी कोलीग के साथ वो बातें करता होटल की एंट्रेंस से बाहर निकल रहा था। ग्रे पेंट कोट में पैंट कोट में उसका शानदार सरापा काफ़ी नुमाया था। उसने हस्ब मामूल मास्क से चेहरे को कवर कर रखा था, लेकिन जोया उसे एक ही नज़र में पहचान गई थी। ये खड़ूस यहाँ भी मौजूद है। उसे देख जोया के हलक तक में कड़वाहट खुली थी। उसे अकड़ू लोग एक आँख नहीं भाते थे और शोज़ब सुल्तान तो सर से पैर तक अकड़ू इंसान था, बकौल जोया के। उसने ज़रा से अपना रुख उसकी जानिब से बदला तो अचानक ही उसकी नज़र कुछ फासले पर खड़ी गाड़ी पर पड़ी। गाड़ी के तमाम शीशे ब्लैक थे कि उसके देखते ही देखते पिछली जानिब का शीशा हल्का सा नीचे हुआ और उसमें से जोया ने गंद की नाल निकलते देखी।
उसने घबरा कर शोज़ब सुल्तान की जानिब देखा था, जो बातों में मगन सीधा चला आ रहा था। जावी ने बताया था कि वो न्यूज़ एंकर है। यकीनन ये लोग उसे ही निशाना बनाने आए थे। शायद उसका सच किसी को हज़म नहीं हो सका था। जब भी वो खुद को दुरुस्त करने के बजाय सच्चाई को खामोश करने निकले थे। फ़ोन के दूसरी तरफ जावी कुछ बोल रहा था, लेकिन उसे सिवाय शोज़ब सुल्तान के कुछ नज़र नहीं आ रहा था। उसने जल्दी से फ़ोन कुर्ते की जेब में डाला और एक नज़र गाड़ी के शीशे पर भी डाली। शोज़ब सुल्तान बस मेन गेट तक पहुंचने ही वाला था। वक्त कम था। वो उसे आवाज़ देकर हमलावरों को अलर्ट करने नहीं करना नहीं चाहती थी, वरना वो उस पर वहीं से फायर कर सकते थे। उसने बस एक लम्हे को सोचा और तेज़ी से रुख बदलती भागने के अंदाज में शोज़ब सुल्तान की जानिब बढ़ी। शोज़ब सुल्तान जो अपने कोलीग के साथ किसी सियासी शख्सियत का इंटरव्यू लेने आया था, वो सियासी शख्सियत किसी ज़ाती मसरूफ़ियत की वजह से वहाँ आई नहीं थी, इसीलिए वो लोग वापस जा रहे थे। जब ही उसकी नज़र मुस्कुराती हुई ज़ोया पर पड़ी। एक पल को उसकी नज़रें ज़ोया के दिलकश चेहरे के खदोखाल से लिपटी थीं, लेकिन फिर वो सिरत से अपनी इस बेख्तियारी को सरजिश करता उस पर से नज़रें हटा गया। वो लोग घर जाने के लिए निकले थे। वो किसी अहम मौजू पर बात करते आ रहे थे कि कोई निस्वानी वजूद उससे आकर बुरी तरह टकराया और उसे लेकर दाएं जानिब गिर पड़ा। ये सब इतना आनंद फानन हुआ कि वो समझ ही नहीं पाया, लेकिन यक के बाद दीगर दो फायर्स की आवाज़ फ़िज़ा में गूंज उठी तो उसे समझ आया कि हमला उसी पर हुआ था और उस लड़की ने उसकी जान बचाने को अपनी जान ख़तरे में डाल दी थी। फायर की आवाज़ से अच्छी खासी अफरा तफरी फैल चुकी थी। होटल के गार्ड अलर्ट हुए थे। वो गाड़ी तेज़ी से वहाँ से निकल गई थी। शोज़ब, तुम ठीक हो? उसका कोलीग उसके करीब आकर फ़िक्रमंदी से गोया हुआ, जो खुरदरी ज़मीन से उठकर बैठ रहा था। मैं ठीक हूँ। कोने और शोल्डर पर होती तकलीफ़ को दबाए उसे बस उस लड़की की फ़िक्र हुई थी जो बेहिस व हरकत ऊंधी पड़ी थी। उसे हाथ बढ़ाकर नरमी से उसे सीधा किया तो शतदर रह गया। सोया? दिल से निकली तड़प लबों से नाम की सूरत अदा हुई। वो बेहोश थी और उसके सर से बहता खून उसके चेहरे को सुर कर गया था। एक पल को तो शोज़ब सुल्तान सन्नाटे में आ गया, मगर फिर जल्द ही अपने आसाब काबू में लाते उसने सिरा से बेहोश पड़ी जोया को अपनी बाहों में भरकर उठाया था। इतने में वहाँ काफ़ी भीड़ जमा हो गई थी, लेकिन वो सबके बीच से जोया को लेकर आंधी तूफान की तरह निकला था। उसका कुलीग भाग कर गाड़ी लेकर आया तो उसने फ्रंट सीट पर एहतियात से उसे लिटाया और उसके माथे की ऊपरी जगह पर अपना रुमाल रख दिया ताकि खून बहना बंद हो सके। इत्तफाक से इस होटल के नज़दीक जोया का हॉस्पिटल ही पड़ता था। दस मिनट का रास्ता पाँच मिनट में तय करते वो हॉस्पिटल पहुँचे थे। जोया को हाथों हाथ इमरजेंसी में ले जाया गया था, जबकि शोज़ब दीवार से टेक लगाए यकटक उस दरवाजे को घूरे जा रहा था, जिसके पार वो लड़की थी जो कभी उसे नापसंद थी, लेकिन अब उसकी आती जाती सांसों की ज़मानत बन चुकी थी। उसी लड़की की वजह से उसका पत्थर दिल पहली मर्तबा इतने ज़ोरदार अंदाज में धड़का था कि उसकी धड़कनों की आवाज़ शायद पूरी कायनात ने सुनी थी।
उसका कोलीग न जाने किस किस से फ़ोन से राब्ते में था। कुछ देर बाद पुलिस का ऑफिसर भी वहाँ पहुँच गया था और काफ़ी मीडिया भी थी, लेकिन मीडिया को अंदर आने की इजाज़त नहीं थी। पुलिस वाले उन दोनों से बयान लेकर जा चुके थे। और शोज़ब सुल्तान ने बेधड़क होकर उस इस हमले का जिम्मेदार मुल्क की नामवर सियासी जमात के बंदे का नाम लेकर ले दिया था। बज़ाहिर वो मकबूल तरीन पार्टी का एक भयानक रूप था, जो हमारी मुल्क की नौजवान नस्ल के अंदर आहिस्ता आहिस्ता स्लो पॉइजन की तरह नफ़रत अंगेज़ी भर रहा था। लोग इस पार्टी के पीछे पागल थे, लेकिन इस पार्टी के करता धरता मुल्क अनासिर दुश्मनों से मिले हुए थे। क्या अंदरूनी, क्या बैरूनी, शोज़ब ने उन्हीं भयानक चेहरे, उन्हीं के भयानक चेहरा लोगों के सामने लाने की कोशिश की थी, जिसकी वजह से उसे काफ़ी वक्त से धमकियाँ भी मिल रही थी। लेकिन उसने परवाह नहीं की थी कि ये सब उसकी जॉब का हिस्सा था। लेकिन आज जिस तरह उन लोगों ने बुज़दिलाना कार्रवाई की थी, शोज़ब उन्हें छोड़ने वाला नहीं था। यार पानी तो पी ले, कब से यूं ही खड़ा है, बैठ जा, थक जाएगा। उसका कोलीग उसके पास आते उसकी फ़िक्र में मुब्तला बोल उठा था। उसके हाथ और पैरों, हाथ और कपड़ों पर खून लगा हुआ था। गिरने के सबब उसके कपड़े गर्द आलूद हो चुके थे, लेकिन उसे किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। परवाह उसे बस अंदर पड़े वजूद की थी, जिसने उसकी खातिर अपने आप को ख़तरे में डाल दिया था। इमरजेंसी रूम का डोर खोलकर डॉक्टर बाहर निकली तो वो जैसे उड़कर उन तक पहुंचा था। जोया कैसी हैं? उसके लहजे की तड़प और चेहरे की परेशानी ने डॉक्टर अनम को ठिठकने पर मजबूर कर दिया था। वो शोज़ब सुल्तान को अच्छे से जानती थी और उन्हें इल्म था इस सारी सिचुएशन का कि नर्स ने उनके सामने ही अपने अपना पेट हल्का किया था। शुक्र है कि कोई मेजर इंजरी नहीं हुई, बस सर पर स्टिचेस लगाने पड़े कि ज़ख्म कुछ गहरा था और गिरने के सबब पाँव के टखने पर सूजन आई है, जो इंशाअल्लाह एक वीक तक ठीक हो जाएगी। हाँ, लेकिन उनके पाँव के अंगूठे का आधा नाखून उखड़ चुका था, जिस वजह से हमें उनका पूरा नाखून रिमूव करना पड़ा। डॉक्टर जूं जूं उसके ज़ख्मों के बारे में बता रही थी, शोज़ब को जोया का दर्द अपने वजूद में उतरता महसूस हो रहा था। मैं मिल सकता हूँ जोया से? वो बस एक मर्तबा उसे अपनी नज़रों के सामने देखना चाहता था ताकि बेकरार दिल को कुछ करार आ जाए, वरना उसकी सांसें सीने में ही घुटने लगी थीं। कुछ देर में इन्हें रूम में शिफ्ट कर रहे हैं तो आप मिल सकते हैं उनसे। प्रोफेशनल अंदाज में कहते वो आगे की जानिब बढ़ गई थी। इसी वक्त अरसलान खानज़ादा, खिज़र सुल्तान और इबाद आलम तीनों दौड़ने किसी अंदाज में उस तक पहुँचे थे। शुक्र है कि तुम सही सलामत हो, वरना न्यूज़ सुनने के बाद तो हमारी हालत ख़राब हो गई थी। अरसलान खानज़ादा के तशक्कुर आमेज़ लहजे पर वो फ़कत उन्हें देखकर रह गया था। अब वो उन्हें कैसे बताता कि बज़ाहिर वो ठीक नज़र आ रहा था, लेकिन वो अंदरूनी तौर पर बिल्कुल भी ठीक नहीं था। ये कपड़ों पर खून किसका है? इबाद ने उसके खून आलूद शर्ट और कोट को देखा तो परेशानी से बोल उठा, जबकि उन दोनों की सवालिया नज़रें भी उसकी जानिब उठी हुई थीं।
ये जोया का खून है। वो कर्ब आमेज़ लहजे में इतना ही बोल पाया था। कौन जोया? इबाद हैरानगी से गोया हुआ। जावी की हरमाइनी? अरसलान खान के लबों से सरसराते हुए ये अल्फाज निकले थे, जिसकी तस्दीक उसने फ़कत सर हिलाकर की थी। ओह गॉड, वो वहाँ कैसे आई? खिज़र अब तक शौक था। वो शायद अपनी फ्रेंड का बर्थडे सेलिब्रेट करने आई थी। जिस वक्त मुझ पर हमला हुआ वो मुझे बचाने की कोशिश में खुद ज़ख्मी हो गई। यार मैंने उससे कभी सीधे मुंह बात नहीं की और उसे देखो, मेरी ज़िंदगी बचाने के लिए उसने ख़ुद को ख़तरे में डाल दिया। उसने ऐसा क्यों किया यार, क्यों? रह रह कर यही सवाल उसे तड़पा रहा था, जिसका इजहार उसने उन तीनों के सामने भी कर डाला था। अरसलान खान उसकी ज़हनी हालत समझता आगे बढ़कर उसे गले लगा गया तो खिज़र ने उसकी कमर हौसला देते अंदाज में थपथपाई थी। इबाद अलबत्ता खामोश ही रहा था, क्योंकि वो भाव चुका था कि मोहब्बत की आग थी बराबर लगी हुई। वो एक डॉक्टर है शोज़ब, और डॉक्टर किसी की ज़िंदगी बचाने के लिए कुछ भी कर गुजरते हैं। खिज़र इसके अलावा और कह भी क्या सकता था। उसे तो फरी की फ़िक्र लगी थी, वो तो पहले ही पलवशा की वजह से इस कदर परेशान थी, और अब जोया की कंडीशन जानकर यकीनन उसने बर्दाश्त नहीं कर पाना था। वो मुस्तरब सा बालों में हाथ फेरता अरसलान को इशारा करने लगा कि अब क्या करें, जबकि वार्ड बॉय की इतला करने पर शोज़ब तेज़ी से जोया के रूम की तरफ बढ़ गया था। यार तुम फरियाल को कॉल करके जोया की कंडीशन बताओ उसे। अरसल के मशवरे पर उसने बेचारगी भरी नज़रों से उसे देखा था। तुम कर दो कॉल यार, मैं उसे बार बार ऐसी बुरी खबरें नहीं दे सकता। उसने गोया ढके छुपे लफ्ज़ों में साफ इनकार कर डाला था। तुम तो यूं डर रहे हो जैसे क़यामत आने की इतला देनी हो। यार हद है भाई। इबाद के लताड़ने पर वो उन्हें देख कर रह गया था। अब उन्हें कैसे बताता कि उसकी परेशानी उसे सबसे ज़्यादा परेशान करेगी। रोएगी फरियाल और तकलीफ़ उसे होगी। वो उसके चेहरे पर फ़कत मुस्कुराहट देखना चाहता था, लेकिन अब तक के हालात में उसने फरियाल को अभी तक रोते ही देखा था। मैं अम्मी को तो कॉल करके शोज़ब की खैरियत की इतला कर दूँ, वो रो रो कर हलकान हो रही होंगी। इबाद फ़ोन निकाल कर एक तरफ हो गया तो वो दोनों एक दूसरे को देख कर रह गए। शोज़ब का जोया को लेकर जो फ़िक्र थी वो काफ़ी अलग किस्म की थी, और वो दोनों इस वक्त यही बात सोच रहे थे कि शायद जोया शोज़ब की रूखी फीकी ज़िंदगी में बाहर लाने में बाहर लाने वाली थी, और अगर ऐसा हो जाता तो उन सबसे ज़्यादा कोई खुश नहीं होता। खिज़र तो ये सोच सोच कर ही खुश हो रहा था कि उन तीनों भाइयों को अगर वो तीनों बहन तीनों बहनें मिल जाएं तो घर की रौनक का लेवल ही अलग होगा। लेकिन विशा तो किसी और से मोहब्बत करती थी, और रहे ये खान साहब तो विशा उनकी पसंद के मुताबिक दूर दूर तक नहीं थी। लेकिन आसार अच्छे ही नज़र आ रहे थे उसे। शायद नाना करते करते हाँ होने वाली थी। वैसे भी इस माह मुक़द्दस में वो अपने दिल के साथ साथ उनके दिलों और ज़िंदगियों को आबाद करने की दुआएं भी मांग रहा था, जो यकीनन जल्द ही मकबूलियत का दर्जा पाने वाली थी।
शोज़ब की बेताबाना नज़रें उसके ज़र्द चेहरे का तवाफ़ कर रही थीं। अगर कुछ लम्हों पहले के मंजर पर वो नज़र डालता तो फ़ोन पर बात करती मुस्कुरा रही थी, लेकिन इस वक्त उसके चेहरे की सुर्खियों में जर्दियाँ सी घुल गई थीं। उसकी रोशन चमकदार आंखें बंद जैसे नाराज़गी का इजहार कर रही थी। उसके सर पर पट्टी बंधी थी। एक हाथ में कनोला लगा था जिसे ड्रिप की नीडल जुड़ी थी। एक हाथ उसके बिस्तर पर धरा था। हॉस्पिटल के मखसूस लिबास में सीने तक सफ़ेद चादर ओढ़े वो उसके वजूद में एक दर्द की लहर दौड़ा गई थी। शोज़ब ने उसके पैरों के पास से चादर हटाई तो उसके सीधे पैर में उसे पट्टी बंधी नजर आई। इस सफ़ेद पट्टी ने उसका अंगूठा कवर कर रखा था। उसने हाथ बढ़ाकर उसके पैर को छूकर सिरत से अपना हाथ पीछे खींच लिया था। मज़ीद दो चार कदम के बाद वो उसके सिरहाने खड़ा दीवानगी के आलम में उसे देखे जा रहा था। फिर उसने हाथ बढ़ाकर उसके बेजान पड़े सर्द हाथों को अपने हाथों के बीच लेकर गोया उसे हिद्दत फराहम की थी। I am sorry, sorry for everything. उसके हाथ की पुश्त पर लब जमाए वो ज़ेर लब ये अल्फाज दोहराता उसके चेहरे को नम नज़रों से देख रहा था। उसके दिल को ज़ोया पहली नज़र में ही अच्छी लगी थी, लेकिन वो मुसलसल इनकारी था। लेकिन आज और इसी वक्त उसने पूरे दिल से इकरार किया था कि वो ज़ोया की मोहब्बत में मुब्तला हो चुका है। प्लीज़ जल्दी से आंखें खोल दो, फिर बेशक मुझे गुसील भरी नज़रों से देख लेना, बल्कि दो चार बातें भी सुना देना, लड़ लेना, मैं हरगिज़ भी बुरा नहीं मनाऊंगा, लेकिन अभी प्लीज़ अपनी आंखें खोलकर सिर्फ एक मर्तबा मुझे देख लो। कर्ब आमेज़ लहजे में इल्तिजा करते शोज़ब ने हल्का सा झुककर अपने उनाबी लब उसके माथे पर सब्त किए थे। ज़ोया वो पहली लड़की थी जिसने उसके दिल की सरज़मीन को फ़तह किया था और अब वो इस लड़की को खुद से हरगिज़ हरगिज़ भी दूर नहीं करने वाला था। वो उसकी थी और उसे उसका रहना था। वो उससे दिल वो उसके दिल का चेहरे पर नजरें जमाए पुरअज़्म था मुस्तकबिल में उसे मिसेस शोज़ब सुल्तान बनाने के लिए। ज़ोया का हाथ थामे उसके सिरहाने बेड पर बैठा वो उसे देख देख सराब हो रहा था कि साइड दराज में पड़ा ज़ोया का मोबाइल ज़ोर और शोर से बजने लगा। हॉस्पिटल के अमले ने ज़ोया के पास से निकला सब सामान वहीं रखा था। फ़ोन की बैल की आवाज़ पर शोज़ब ने नरमी से उसका हाथ बेड पर रखा और जल्दी से दराज खोली तो ज़ोया का सामान और फ़ोन उसे वहाँ नज़र आ गया। स्क्रीन पर अम्मी कॉलिंग लिखा नज़र आ रहा था। शोज़ब शशपंज में मुब्तला फ़ोन उठाकर कॉल रिसीव करते फ़ोन कान से लगा गया था। ज़ोया मेरी बच्ची, रात के नौ बज चुके हैं। आज की सहरी घर से बाहर करने का इरादा है। तुम्हारे बाबा बार बार तुम्हारा पूछ रहे हैं, जल्द से घर पहुंचो।
सुमैरा बेगम का अंदाज दोस्ताना था, लेकिन इसमें माँ की डांट का असर भी घुला हुआ था, जिसे महसूस करते शोज़ब के चेहरे पर खफीफ सी मुस्कुराहट नमूदार हुई थी। लेकिन फिर वो मुस्कुराहट जोया की कंडीशन की वजह याद करते सिमट भी गई थी। उसने खुद को बोलने के लिए तैयार किया। इतना बड़ा एंकर जो बड़े बड़ों की बोलती बंद कर देता था, इस वक्त जोया की हालत बताने को उसे अल्फाज मैसर नहीं थे। उसने बात करने से पहले गला खंखारा। आंटी, मैं शोज़ब सुल्तान बात कर रहा हूँ। जोया के नंबर से किसी मर्द को बात करते सुन सुमैरा बेगम परेशान हो उठी। आप कौन हो बेटे? जोया कहाँ है? उनका लहजा खौफ की लपेट में था, जबकि अचानक ही उनके शौहर ने उनके हाथ से फ़ोन ले लिया था। मैं जोया का बाबा अजीम अहमद बात कर रहा हूँ, प्लीज़ जोया से बात करवाएं। संजीदा बारो आवाज़ पर शोज़ब कुछ झिझक सा गया। अंकल, जोया का एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था, वो हॉस्पिटल में है, लेकिन ख़तरे वाली कोई बात नहीं है, हम जोया वाले हॉस्पिटल में ही हैं। वो एक ही सांस में बात मुकम्मल करता, साथ ही हॉस्पिटल का नाम बताकर जल्दी से लाइन कट कर गया था। उसका दिल इतनी ज़ोरदार अंदाज में धड़क रहा था जिसे अभी सीने से बाहर निकल आएगा। इतने में दरवाज़ा नॉक करते वो तीनों भी आगे पीछे रूम में दाखिल हुए थे। प्लीज़ तुम ड्रेस चेंज कर लो, तुम्हें यूँ देख देख कर वहशत सी हो रही है। इबाद ने उसकी जानिब एक बैग बढ़ाया जिसमें उसका ड्रेस और चंद ज़रूरी चीज़ें मौजूद थीं, जो उसे मैसेज करके उन्हें साथ लाने को बोली थी। वो जल्दी जल्दी में बैग गाड़ी में भूल आए थे, लेकिन अभी जाकर खिजर बैग गाड़ी से ले आया था, जबकि इबाद के हाथ से बैग थाम कर वो खामोशी से कपड़े तब्दील करने चल दिया। अरे मेरी मासूम पोतियों को किस बदबख्त की नज़र लग गई है। पहले विशा की तबीयत ख़राब हो गई और अब मेरी जोया का एक्सीडेंट हो गया। खुदा गारत करे बुरी नज़र वालों को। दादी रोते हुए मुसलसल वावेला करती जा रही थी, जबकि विशा और फरी उन्हें संभालने में लगी हुई थी। अजीम अहमद, मिसेस अजीम और रुबाब बेगम ये तीनों ही हॉस्पिटल के लिए निकल चुके थे, जबकि उन दोनों को वो दादी के पास छोड़ गए थे। विशा की अपनी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन वो सब पसे पुश डाले खुद भी उनके पास उनकी गोद में लेटी हुई मुसलसल जोया के लिए दुआगो थी। शोज़ब सुल्तान अगर हॉस्पिटल में है तो सर भी तो वहीं होंगे, तो प्लीज़ तुम कॉल करके जोई के बारे में उनसे पूछो ना। दादी का बीपी चेक करती फरियाल को अचानक ही ये बात याद आई तो उसने झट उसे अरसलान खानजादा को कॉल करने को कह दिया था। विशा उसे फ़ोन करना नहीं चाह रही थी, लेकिन जोया की वजह से उसे ये करना था। जबकि फरी की बात सुनकर दादी भी उसके उठने का इंतज़ार करने लगी तो वो सोफे से उठकर अपने बेडरूम की तरफ चल दी कि फ़ोन कमरे में मौजूद चार्जिंग पर लगा था। बेडरूम में आकर उसने फ़ोन अनप्लग किया और बेड पर बैठती बेड ग्राउंड से टेक लगा गई कि सर में हल्के हल्के से चक्कर अब भी महसूस हो रहे थे।
उसने एक नज़र फ़ोन की खाली स्क्रीन को देखा, जहां सारिम की ना कोई कॉल थी ना मैसेज। इस कदर अजनबियत पर एक दर्द की लहर उसके पूरे वजूद में सरायत करती महसूस हुई थी। फरी ने बताया था कि उसने गुस्से में सारिम हैदर को सुना दी है, लेकिन इसमें उसका क्या कसूर था? उसने दोबारा मैसेज करके कोई खैर खबर नहीं ली थी। क्या यही थी उस शख्स की मोहब्बत जिसका इजहार वो करता रहा था? लेकिन निभाने की बारी आने पर वो हमेशा ही पसे पुश चला जाता था। यही सब बातें सोचकर अंजूर होते उसने बमुश्किल खुद को रोने से रोका और अरसलान के नंबर पर कॉल मिला दी, जो दूसरी बेल पर रिसीव होते ही उसका फ़िक्र में डूबा लहजा विशा की समाअत की नज़र हुआ। आपकी तबीयत अब कैसी है? ठीक है आप? ये फ़िक्र करता अंदाज़ सारिम का होना चाहिए था, लेकिन वो होकर भी कहीं नहीं था। उसके दिल से होक सी उठी। आप बोल क्यों नहीं पलवशा? उसकी खामोशी ने मुकाबले को मज़ीद बेचैन किया। मैं ठीक हूँ। जुई की तबीयत का बताएं, कोई ज़्यादा सीरियस बात तो नहीं? पलवशा की बात करने का अंदाज़ ठहरा हुआ सा था, जैसे वो बहुत ज़्यादा थक चुकी हों। वो बिल्कुल ठीक है, प्लीज़ आप अपना ख्याल रखें। मुझे तो अभी भी आपकी तबीयत कुछ बेहतर नहीं लग रही है। उसका अंदाज़ हनूस था, जिसे महसूस करते विशा एकदम से चिढ़ गई थी। आपका मसला क्या है? मैं मरूँ या जीऊँ आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आप अपने काम से काम रखें। बॉस है मेरे, लेकिन बस ऑफिस तक। मुझे किसी की हमदर्दी की ज़रूरत नहीं है, तो बराए मेहरबानी अपनी हमदर्दी और फ़िक्रमंदी अपने तक महदूद रखें। वो बुरी तरह मुकाबिल पर अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल गई थी, जबकि वो दूसरी जानिब उसके गुस्सा होने पर खूबसूरती से मुस्कुरा रहा था। अच्छा किया जो अंदर का गुबार निकाल दिया। अब आपका दिल हल्का फुल्का हो चुका होगा। और रही आपकी फ़िक्र करने वाली बात, तो आपकी फ़िक्र में मुब्तला होना अब मैं छोड़ नहीं सकता। आपके जीने मरने से मुझे बेइंतहा फ़र्क पड़ता है और ये बात मैं बहुत जल्द आपको बताने वाला हूँ। सारे जहां की मोहब्बत लहजे में समोए वो उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलवा रहा था, जबकि वो अंगिश्ते बदन अंगिश्ते बदा से पत्थर की मूरत बन गई थी। फ़ोन उसके हाथ से छूट कर उसकी गोद में आन गिरा था। बहुत शुक्रिया बेटा आप लोगों का। अजीम अहमद बारी बारी उन तीनों का शुक्रिया अदा करते उन्हें शर्मिंदा सा कर गए थे। इबादा और शोज़ब का कुलीग तो घर वापस जा चुके थे, लेकिन वो तीनों भी हॉस्पिटल में ही मौजूद थे। इबाद को भी उन लोगों ने ज़बरदस्ती घर भेजा था कि कोई तो घर पर मौजूद हो, वरना लुबना बेगम ने परेशान ही रहना था। अंकल प्लीज़, जोया के साथ हुए हादसे का जिम्मेदार मैं हूँ। आप शुक्रिया अदा करके हमें शर्मिंदा मत करें। शोज़ब खिफ़त से दो चार पस लहजे में गोया हुआ, जबकि दूसरी तरफ अरसलान खानज़ादा रुबाब बेगम और उनके साथ खड़ी मिसेस अजीम को देखे जा रहा था।
उसे ये चेहरे शनासा से लग रहे थे। फिर अचानक ही उसके जहन में क्लिक सा हुआ। ये दोनों ख़वातीन वो ही थीं जिनके घर वो लड़की देखने गया था और बदले में उसे जूस से नहला दिया गया था। मतलब उन तीनों लड़कियों में से ही वो एक लड़की थी जिसने आप उस पर जूस फेंका था। वो जैसे बात के सिरे तक पहुंचा था। भाभी, ये लड़का हमारी विशा को देखने आया था ना? मिसेस अजीम उनके कान के करीब फुसफुसाई थी। हाँ, ये प्यारा लड़का वही है, लेकिन मेरी बेटी नालायक ने इतना अच्छा रिश्ता हाथ से गंवा दिया। उन्हें फिर से इतना रिश्ता हाथ से जाने की कलक ने आन घेरा, जबकि अजीम साहब शोज़ब से कह रहे थे, बेटा माफ़ी मत मांगिए, मेरी बेटी बहुत बहादुर है। उसने तो डॉक्टरी का पेशा भी खिदमत खल्क की खातिर अपनाया था, फिर वो आपकी जान ख़तरे में कैसे देख सकती थी? मुझे तो फ़ख्र है अपनी बेटी पर, बहुत बहादुर है मेरी बेटी। उनके हर अंदाज से अपनी बेटी को लेकर फ़िक्र और मोहब्बत झलक रही थी। सच में वो एक अच्छे वालिदैन थे, उनकी अच्छी तरबियत उनकी औलाद में झलकती थी। इनके ख़ानदान के बच्चे वाकई बहुत तमीज़दार और बाअखलाक हैं। अल्लाह हमारी बच्चियों को इन जैसा ही बरनसीब दे करे बरनसीब करे। मिसेस अजीम की बात सुनते रुबाब बेगम ने पूरे दिल से आमीन कहा था। उन दोनों ख़वातीन को वो तीनों ही लड़के बहुत पसंद आए थे। आजकल कहाँ मिलते थे इतने सुलझे मिजाज के बच्चे। आप तीनों अब घर जा सकते हैं, हम यहाँ पर जोया के साथ मौजूद हैं और इंशाअल्लाह कल तक वो डिस्चार्ज भी हो जाएगी, तो फ़िक्र की कोई बात नहीं। वैसे मैं तुम्हारे सारे शो देखता हूँ, बड़े ज़ोरदार अंदाज में तुम सामने वाले की बोलती बंद करते हो। ख़ास कर दो हफ्ते पहले जो तुमने प्रोग्राम किया, शायद ये हमला इसी का रिएक्शन था। लेकिन बेटा कुछ अपना भी ख्याल करो, ऐसे लोग कमज़र्फ होते हैं। अजीज़ अहमद के लहजे में शोज़ब के लिए सताइश थी और साथ वो अपनाइयत भरे लहजे में उसे समझा भी रहे थे। अंकल, मौत और ज़िंदगी तो अल्लाह के हाथ में है। चंद ज़मीर फरोशों के डर से मैं सच बोलना नहीं छोड़ सकता। लोगों के सामने सच लाना मेरी ज़िम्मेदारी है और मैं हरगिज़ भी अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह नहीं मोड़ सकता। शोज़ब सुल्तान का अंदाज़ पुरअज़्म था, जिसे देख वो सताइशी अंदाज में उसका कंधा थपथपा गए थे। यहाँ मेरी जोया शोज़ब के ख्यालात यहाँ मेरी जोया शोज़ब के ख्यालात काफ़ी मिलते जुलते हैं। वो हंस कर बोले तो जवाबन वो भी खूबसूरती से मुस्कुरा दिया, लेकिन जोया के नाम के साथ अपना नाम जुड़ता सुनकर उसके दिल ने एक बीट मिस की थी। चंद मज़ीद बातों के बाद जब वो लोग वहाँ से निकले तो उन तीनों के जहनों में उन तीनों का ही ख्याल गर्दिश कर रहा था। शोज़ब जोया को सोच रहा था तो फरियाल को लेकर फिक्रमंद था, जबकि अरसलान खानज़ादा का जहन उस जूस फेंकने वाली और पलवशा के बीच अटक गया था। उसे शक नहीं, यकीन था कि वो लड़की विशा ही है। उसने तो चलो उसके खलाई मखलूक वाले गेटअप की वजह से उसे नहीं पहचाना, लेकिन उसने क्यों उसे पहचाना नहीं?
शायद उसने उस सारिम हैदर के चक्कर में उसे नज़र भरकर देखा तक नहीं था। इसका मतलब उनकी फैमिली सारिम और उसके ताल्लुक़ के बारे में कुछ नहीं जानती थी। जब भी वो लोग उसका रिश्ता देखते फिर रहे थे, वो गोया घर पहुंचने तक सारी गुत्थी सुलझा चुका था। सच, तुमने तो हम सबकी जान ही निकाल दी। कोई यूं भी करता है भला? जोई तो पूरी आयरन मैन की जानशीन बन गई। वो दोनों जोई के दाएं बाएं बैठी थीं, जबकि दादी असर की नमाज़ पढ़ने जा चुकी थीं। उन्होंने जोई के आते ही सबसे पहले उसका सदका दिया था और फिर कितनी ही देर उसके साथ बैठी उसे प्यार करती रही थी। अपनी पोतियों में तो जान बसी थी उनकी। वो तो ज़ोहर की अजानें होने लगी तो वो उठ खड़ी हुई थी, वरना वो अभी भी उनके साथ ही बैठी होती। बस यार, वो वक्त ही ऐसा था, मैं तो किसी चींटी को भी तकलीफ़ नहीं दे सकती। और फिर तो वो जीते जागते इंसान थे। मुझे उस वक्त जो बेहतर लगा मैंने वही कर डाला, नतीजे की परवाह किए बगैर। चोट लगने और खून बह जाने की वजह से उसका चेहरा जर्द हो रहा था, लेकिन जब वो बोल रही थी तो लहजा एकदम बशाश सा था, जिसे वो अपने इस फेल पर मुतमईन और शादा थी। वैसे हो तो तुम पूरी हीरोइन, लेकिन काम तुमने पूरे हीरो वाले किए हैं। फरियाल के चहकने पर दोनों इसकी बात पर हंस पड़ी थीं। काश मैं वहाँ होती और इस एक्शन सिचुएशन की मूवी बना लेती और फिर नेट पर अपलोड करती कि देख लो, लड़कियों को कमज़ोर समझने वालों, हम किसी से कम नहीं। तरंग ने कहते आखिर में उसने भड़क मारी थी। बस कर दे यार, वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा है। विशा बेजारी जाहिर करती वहीं बिस्तर पर सिमट कर लेट गई थी। दिमाग कहाँ है आपके पास मोहतरमा? आप तो उसी दिन दिमाग से फारिग हो गई थी जिस दिन दिल में इस चौखट सारिम को जगह दी थी। उसके तंज़िया अंदाज पर उसने साथ पड़ा कुशन उठाकर उसकी जानिब उछाल दिया था। तुम आज ऑफिस क्यों नहीं गई हो? हम दोनों का तो छुट्टी करना बनता है, लेकिन तुम किस खुशी में घर पर नजर आ रही हो? विशा के कड़े तेवरों को देख फरी ने शरारत से अपनी आंखें घुमाई थी। काश तुमने ये तेवर सारिम को दिखाए होते। अभी वो मज़ीद उसे तंग करती कि मुलाजमा ने मिस्टर एंड मिसेस हैदर और सारिम के आने की इतला उन्हें दी थी, जिसके बाद उन दोनों ने ही विशा को घूर कर देखा तो वो चोर सी हो गई। उसी ने सारिम को जोया के साथ हुए हादसे की खबर दी थी, जब ही वो लोग उसकी तबीयत पूछने के लिए आए थे। बड़ी बीबी जी ने कहा है कि वो लोग यहीं आ रहे हैं। मुलाजमा इतला देकर वापस जा चुकी थी, जबकि विशा एकदम अलर्ट हुई थी। मैं ठीक लग रही हूँ ना? स्टेप कटिंग बालों को जल्दी जल्दी समेट कर उसने बालों को जोड़े की शक्ल दी थी। बहुत अच्छी लग रही हो, लेकिन जिनकी नज़रों पर बुराई की ऐनक लगी हो तो उन्हें अच्छा मंजर भी बुरा ही लगता है, सो चिल करो। वो अब भी बाज नहीं आई टॉन्ट करने से, जबकि जोया ने विशा का फीका पड़ता चेहरा देख फरी का हाथ दबाकर उसे खामोश रहने का इशारा दिया तो वो बेबसी से उसे देखकर रह गई। इतने में वो सब उनके कमरों में चले आए थे। उनके साथ बस दादी और रुबाब बेगम ही थी, जबकि वो तीनों सीधे कमरे में रखे दीवार की सोफे पर बैठ चुके थे। हैदर साहब और सारिम का अंदाज़ तो इस वक्त नॉर्मल था, लेकिन मिसेस हैदर के तेवर हमेशा की तरह ऊपर आसमान को पहुँचे थे। उन तीनों के सलाम का जवाब भी उन्होंने फ़क़त सर हिलाकर ही दिया था। दादी और उसकी अम्मी अलबत्ता बेड पर बैठ चुकी थी। कैसी हो जोया? सच पूछो तो हादसे की खबर सुनकर मुझसे रहा ही नहीं गया और हम फ़ौरन यहाँ चले आए। वैसे भी ऐसे मौक़ों पर ही अपनों का साथ दरकार होता है। हैदर साहब की शफ़क़त आमेज़ लहजे पर विशा को कुछ ढारस मिली थी, वरना मामी और सारिम का रवैया उसे डिसहार्ट कर रहा था। उसने सारिम की जानिब चोर नज़र डाली, जो आज ना जाने क्यों मगर उससे नज़र चुरा रहा था, जबकि जोया बोल रही थी, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है उसने किसी बड़े हादसे से बचा लिया। जोया का संजीदा लहजा हर किस्म के जज्बात से आरी था। वैसे भी वो जिस तरह से रूखा फीका रवैया अख्तियार करते थे, जोया को वो लोग एक आँख नहीं भाते थे। शुक्र है कि बचत हो गई, वरना हादसे में तो कुछ भी हो सकता था। उनके अल्फाज और अंदाज पर दादी ने तस्वीर से हाथ रोक कर उन्हें कड़े तेवरों से देखा तो वो कुछ संभल कर बैठी। उनका कोई भरोसा नहीं था, वो पल में सबके सामने उन्हें बेइज्जत कर सकती थी। मुझे तो जैसे ही सारिम ने जोया का बताया, मैंने हैदर को लिया और पहली फुर्सत में यहाँ चली आई। सोचा लगे हाथों दोनों काम हो जाएंगे, एक तो जोया की तबीयत पूछेंगे और दूसरा सारिम के रिश्ते तय होने की खबर भी देनी थी आप सबको। वो जो खामोशी से सारिम के रवैये पर गौर कर रही थी कि वो उसे इग्नोर क्यों कर रहा है, इस सवाल का जवाब उसे उसकी मुमानी दे चुकी थी, जिसे सुनकर वो सदमे से दो चार हुई थी। रुबाब बेगम ने भी अपनी बेटी का उतरा चेहरा देख तो वो दिल ही दिल में अपना दर्द दबा गई। उन्हें इल्म था कि उनकी बेटी सारिम को पसंद करती है, लेकिन वो ये भी जानती थी कि उन दोनों का मिलना नामुमकिन था। जब भी वो अनजान बनी उसकी शादी के लिए रिश्ता ढूंढ रही थी। उन्हें उन्हें अंदाज़ा था कि यही सब होगा, लेकिन उनकी नादान बेटी को ठोकर की अशद ज़रूरत थी। शायद इसी तरह उसने संभालना था, जबकि मिसेस हैदर अब लड़की और उसके बाप के बिजनेस के बारे में मालूमात दे रही थी। बकौल उनकी कि शादी के बाद सारिम भी लड़की के फैमिली बिजनेस में शामिल होने वाला था, क्योंकि लड़की इकलौती थी तो सब कुछ उसी का था। उनकी तो जैसे लॉटरी निकल आई थी। दूसरी तरफ इस शॉकिंग न्यूज़ को सुनने के बाद जोया ने अपना हाथ तसल्ली भरे अंदाज में विशा के हाथ पर रखा हुआ था, तो फरी ने उसकी टांग पर हाथ का दबाव डाल रखा था। उन्हें सारिम पर बहुत गुस्सा आ रहा था, जो घिरना घुन्ना मीसना बना अपनी माँ के पास खामोशी से सर झुकाए बैठा था। विशा यार, मेरे साथ आओ, मुझे एक ज़रूरी मेल के लिए तुम्हारी राय दरकार है। जोई के इशारा करने पर फरी उसका हाथ पकड़े उसे वहाँ से निकाल ले गई थी, वरना जिस तरह से उसकी हालत हो रही थी उसने उधर ही फूट फूट कर रोना शुरू कर देना था।
और भाई रुबाब, तुमने विशा का कहीं रिश्ता विश्ता तय किया कि नहीं? अरे भाई, यही ठीक उम्र होती है लड़कियों की शादी की। तुम भी जल्द अज जल्द इसका रिश्ता देखकर शादी कर दो। बच्ची की बग़ैर बाप के वैसे ही बड़ी मुश्किल होती है। वो हमदर्दी की आड़ में हमेशा की तरह उनका दिल दुखा गई थी। <clears throat> विशा का बाप नहीं है तो क्या हुआ, चचा भी ज़िंदा है जो उसे किसी किस्म की कोई कमी नहीं रखता। हमारे घर माशाल्लाह हर चीज़ की फरावानी है। ये तो हम नौ दौलतियों की तरह इश्तहार लगाने के कायल नहीं हैं। और रही रिश्ते की बात, तो विशा का एक बहुत बड़े घराने से रिश्ता आया हुआ है। बस कुछ मालूमात दरकार हैं कि लड़की का मामला है, हर चीज़ देखनी पड़ती है। दादी ने अच्छे से उन्हें अपने दिल के साथ साथ रुबाब बेगम के दिल को भी ठंडक पहुंचाई थी, जबकि बिस्तर पर पड़ी जोया का दिल चाहा कि अपनी दादी का इस बात पर मुंह ही चूम डालें। बिल्कुल अम्मा ठीक कह रही हैं, अगर सब ठीक रहा तो मैंने मैं तो मंगनी के चक्कर में भी नहीं पड़ने वाली, सीधा शादी कर दूंगी। मैं तो इसकी शादी तालीम मुकम्मल होने के फ़ौरन बाद ही कर देती, लेकिन बच्चियों के कुछ शौक़ होते हैं, तो मैंने कहा कि चलो कर ले अपनी जॉब का शौक़ पूरा। खैर भाई साहब, जल्द ही मैं विशा की शादी का कार्ड लाऊंगी, तो आप अपनी फैमिली के साथ ज़रूर शादी में शिरकत कीजिएगा। दादी से हौसला पाते वो मज़ीद अपनी भावज के ताने बर्दाश्त ना करती बिलाखिर बोल पड़ी थी। उनकी बात सुनकर न सिर्फ सारिम का चेहरा उतर गया था, बल्कि उनकी अम्मा हुजूर भी कुछ टिक कर बैठी थीं। कुछ देर मज़ीद बैठकर वो लोग वापस जा चुके थे, लेकिन उनके जाने के बाद के आसार गोया क़यामत खेज़ थे। मुझे तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। शोज़ब खिज़र के पास उसके बेडरूम में आया तो वो एकदम ही उठकर बैठ गया और हैरान नज़रों से उसका गंभीर संजीदगी में लिपटा अंदाज़ देखने लगा। वो कुछ देर पहले ही ज़ोहर की नमाज़ पढ़कर लौटा था। आए बैठकर बात करते हैं। वो उलझन का शिकार उसे बैठने को बोल गया तो शोज़ब उससे कुछ फासले पर बैठता अल्फाज तरतीब देने लगा। कोई सीरियस मसला है? वो अचंभे का शिकार था। ज़िंदगी और मौत का मसला समझ लो। शोज़ब की बात सुनता खिज़र एकदम से दहल उठा था। ऐसी भी क्या बात थी जो वो यूं कह रहा था? तुम किसी से मोहब्बत करते हो? उसने आर पार करने का फैसला किया और सीधे से उसकी आंखों में देखता ये सवाल पूछते एक लम्हे को उसे दंग कर गया। हाँ, मैं किसी समवन स्पेशल से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? वो हैरान होने के साथ परेशान भी था। मुझे उस समवन स्पेशल से मोहब्बत हो गई है। मैं ऐसा चाहता नहीं था, लेकिन ऐसा हो गया है और अब मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। बालों में हाथ फंसा कर उसने सर को ज़ोर से झटका देते बेबसी घुले लहजे में ये बात कहकर गोया खिज़र को पत्थर का बुत ही बना डाला था। आप फरियाल से मोहब्बत? बाकी के अल्फाज तकलीफ़ के एहसास तले दम तोड़ गए थे। फरियाल का यहाँ क्या जिक्र? मैं जोया की बात कर रहा हूँ। वो एकदम खफा हुआ तो वो हमनक सा हो गया।
मगर मैं तो फरियाल से मोहब्बत करता हूँ। खिज़र ने उसे अच्छे से उलझाया था। मगर तुम तो कह रहे थे कि तुम जोया से। वो तेज़ी से बोलता एकदम खामोश हुआ था। मैंने जोया क्या किसी का भी नाम नहीं लिया था, मैंने जस्ट इशारा किया था। ओह गॉड, आप समझे मैं जोया की बात कर रहा हूँ। खिज़र ने एकदम मुंह पर दोनों हाथ जमाए थे। मतलब आप इस बात को लेकर इस कदर टेंस हैं कि अपना हाल से बेहाल कर लिया। आपको मुझे बताना चाहिए था ना। वो अब खफा हो रहा था, जबकि शोज़ब के ऊपर से जैसे मनो बोझ उतर गया था। वो अब दुरुस्त मायनों में खुलकर सांस ले पा रहा था। यार मैं तुझे क्या बताता, जब मुझ पर ही ये जानलेवा इंकशाफ अचानक हुआ, मुझे तो खुद इल्म नहीं हो सका कि जोया मेरे लिए कब और कैसे इतनी ज़रूरी हो गई। हालांकि पहली मुलाकात में वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई थी, लेकिन अब यूँ लगता है कि अगर वो नहीं मिली तो मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊँगा। हाथ की लकीरों में उलझा वो मध्यम लहजे में बोल रहा था, जबकि उसकी इस मजनू जैसी हालत को देख खिज़र पूरे दिल से मुस्कुराया था। वाकई मोहब्बत बड़े बड़े ताकतवरों को अपने कदमों में झुका देती थी, जिसकी मिसाल शोज़ब और अरसलान उसके सामने थे। हम्म, मामला काफ़ी गंभीर है, इसका सदबाब करना ज़रूरी हो गया है। खिज़र के संजीदा अंदाज पर उसने चौंक कर सर उठाया था। तुम क्या करोगे? वो उसके चेहरे पर मायने खेज़ सी मुस्कुराहट देख कर पूछे बगैर नहीं रह सका। भाभी लाने की तैयारी करेंगे, और वैसे भी जाबी को अपनी हरमाइनी शोज़ब चाचू के लिए चाहिए थी, तो देखो इंतज़ाम कुदरत ने कर डाला है। खिज़र का शरीर अंदाज़ उसे छेड़ता हुआ था, जिस वजह से वो बुरी तरह झेप गया था। लेकिन ये एहसास बड़ा ही खुशकुन था कि जोया उसकी होकर इस घर में उसकी वीरान ज़िंदगी को आबाद करने आने वाली थी। अफ्तारी के बाद शोज़ब सुल्तान और बाकी घर वाले जोया के लिए गिफ्ट्स और फूल लेकर आए थे। अजीम साहब ने उन्हें अच्छे से welcome किया था। दादी रिश्ते वाले मेहमान और इस लड़के को वापस अपने घर के ड्राइंग रूम में देख खुशी से फूले नहीं समा रही थी। वहीं इबाद और खिज़र चुपके चुपके सुल्तान खानज़ादा की टांग खींच रहे थे। शोज़ब सुल्तान इस दौरान कुछ गुमसुम सा था। उसका दिल था कि वो जोया के पास जाकर उसका हाल अहवाल ले आए, लेकिन हाय रे मजबूरी, जबकि जाबी तो फरी के साथ पहले ही जोया के पास जा चुका था। मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि हम एक मरतबा फिर इकट्ठे होंगे। लुबना बेगम इस हसीन इत्तफाक पर बहुत खुश थीं। इसे किस्मत का खेल कहते हैं। दादी गोया उससे कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रही थी। उन्हें तो वो तीनों लड़के ही अपनी पोतियों के लिए बहुत पसंद आए थे। उनका तो बस नहीं चल रहा था कि लिहाज बालाए ताक रख कर खुद ही उनके रिश्ते मांग लें। जबकि लुबना बेगम मज़ीद कह रही थी कि वैसे उस दिन आपकी बेटी ने यकीनन शरारत की थी और इस बात का अंदाज़ा मुझे घर जाकर हुआ था। अमूमन बच्चियां ऐसे मौके पर घबरा जाती हैं, लेकिन आपकी बच्ची माशाअल्लाह बहुत ज़िंदा दिल है और मुझे ऐसी ही बच्चियां अच्छी लगती हैं। यही तो असल घर की रौनक होती हैं। उन्होंने गुफ्तगू के दौरान चंद पल का वक्फा लेकर अरसल की जानिब देख अपनी बात जारी रखी।
अरसलान मेरा भांजा है, लेकिन अजीज़ ये मुझे बेटों जैसा है, फर्मा बरदार और लायक है मेरा बेटा। और यकीन करें, मेरा बेटा आपकी बेटी को हमेशा ही खुश रखेगा। तो मैं एक मरतबा फिर से आपकी बेटी विशा के लिए अपने बेटे का हाथ मांगती हूँ। उनकी जानिब से की गई इस गैर मुतवक्का बात ने जहाँ अरसलान खानज़ादा को शतद्दर किया था, वहीं वहाँ मौजूद सबके चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई थी। उन्हें तो पहले भी ये रिश्ता बहुत पसंद आया था, लेकिन जब मामला बिगड़ गया था उस वक्त रुबाब बेगम को ये रिश्ता किसी नेमत से कम नहीं लगा। उन्होंने अपनी बेटी से भी राय लेने की ज़रूरत नहीं समझी और अरसलान खानज़ादा के रिश्ते के लिए हाँ कर डाली। एकदम से उनके टेंशन ज़दा घर के माहौल में खुशी की लहर दौड़ गई थी। लुबना बेगम ने साथ लाई मिठाई का डब्बा खोलकर उन सब का मुंह मीठा करवाया था। खास कर इबाद ने अरसलान के मुंह में पूरी गुलाब जामुन भर दी थी, जबकि वो बेचारा खुश कम शौक ज़्यादा था। जब ही ठीक तरह से रिएक्ट नहीं कर पा रहा था कि इतनी बड़ी खुशी अचानक जो मिल गई थी। मुझे आपसे भी कुछ मांगना है भाई साहब। अब उनका रुख अजीम साहब की जानिब था। यहाँ शोज़ब ने अलर्ट होते खिज़र को देखा, जिसके चेहरे पर पुरअसरार सी मुस्कान खिली थी। इसी वक्त अरसलान ने भी उसकी जानिब देखा तो इबाद ने उन बेचारों की मुश्किल आसान की थी।
दरअसल खिज़र ने मुझे कॉल करके तुम दोनों के दिल के हालात बयान किए और मैंने झट अम्मी से बात कर डाली और अम्मी का सबको इल्म है। उनका बस चले तो वो गेट पर खड़े चौकीदार की भी शादी करवा दें। बस उन्हें मौका मिल गया तुम तीनों को एक साथ ठिकाने लगाने का। बज़ाहिर वो संजीदगी से ये बातें बोल रहा था, लेकिन उसके लहजे में शोखी घुली थी, जबकि दूसरी तरफ अजीम साहब उनकी बात सुनते हैरान हुए कि वो भला उन्हें क्या दे सकते थे। मेरे अख्तियार में हुआ तो मैं आपको खाली हाथ नहीं लौटाऊंगा। अपनी हैरानगी छुपाए वो इंकसारी से गोया हुए तो दादी जान उनकी बहुओं के बीच मायने खेज़ नज़रों का तबादला हुआ। शोज़ब और खिज़र के वालिदैन हयात नहीं हैं, लेकिन वो मुझे अपनी माँ की जगह समझते हैं, तो मैं उनकी माँ की हैसियत से आपके आगे दामन फैलाती हूँ। ज़ोया के लिए शोज़ब और खिज़र के लिए मैं आपसे फरियाल को मांगती हूँ। वो अपनी बात मुकम्मल करके अजीम साहब का संजीदा अंदाज़ देखने लगीं, जो कुछ पलों के लिए खामोश हो गए थे। अरसलान और खिज़र को वो बिज़नेस कम्युनिटी की वजह से अच्छे से जानते थे कि अक्सर उनसे उनकी मुलाकात हो जाती थी, जबकि शोज़ब को पर्सनली तो नहीं जानते थे, लेकिन उसके बारे में उन्होंने अच्छा ही सुन रखा था। जबकि दूसरी तरफ उनकी खामोशी पर वो दोनों भाई सख्त बेचैनी महसूस करते उनके बोलने के मुंतज़िर थे। इबाद और अरसलान की भी तमाम तवज्जो वहीं पर थी। इबाद की बीबी भी लुबना बेगम के साथ ही बैठी उनके जवाब जानने की मुतमन्नी थी। अजीम साहब ने अपनी माँ और बेगम का चेहरा देखा जो उन्हें रजामंदी ज़ाहिर करने का अंदिया दे रहे थे। उन्होंने रुबाब बेगम की जानिब देखा तो उन्होंने भी सर हिलाकर रिश्ते की हामी भरने का ही कहा।
तो गोया फिर पीछे गुंजाइश नहीं बचती थी। उनके हामी भरते ही गोया उनके ड्राइंग रूम में खुशियों की बहार उमड़ आई थी। दादी तो बेपनाह खुश थीं। उनकी शहजादियों के लिए शहजादे खुद चल कर आए थे। उन्होंने शुगन के तौर पर तीनों लड़कों का मुंह मीठा करते उनके हाथ में पैसे रखे थे, जबकि लुबना बेगम अपनी बहू के साथ जोया के कमरे में चल दी थीं ताकि वो भी बच्चियों के मुंह मीठा करवा सकें। क्योंकि जोया इधर आ नहीं सकती थी, इसीलिए उन्होंने खुद वहां जाना मुनासिब समझा, जबकि उन तीनों के चेहरे लटक गए थे। वो एक मर्तबा अपनी वालियों को देखना चाहते थे, मगर उनकी ईद का चांद बदलियों के पार छुप गया था। दूसरी तरफ वो तीनों शाक थीं, खासकर विशा की अंदरूनी हालत शिकस्ता थी। उसे तो अपनी मोहब्बत के मरने पर रोने तक का मौका नहीं मिला था, लेकिन अपनी माँ के चेहरे की खुशी ने उसे हर तरह के रिएक्शन से बाज रखा था। वैसे भी अब वो इस बेवफा की वजह से मज़ीद अपनी माँ को दुख नहीं दे सकती थी। जावी तो अपनी हरमाइनी को चाची बनता देख खुशी के मारे उससे लिपट गया था। उसे यूं खुशबाश देख जोया भी मुस्कुरा दी थी। वैसे भी वो एक फर्मा बरदार बेटी थी, सो उसने अपने वालिदैन के सामने खामोशी से सर झुका दिया था। अलबत्ता फरियाल का चेहरा देखने लायक था। खिज़र से रिश्ता तय होने की खुशी उसके चेहरे को ताबिनाकी बख्श रही थी। उसके लबों से गोया मुस्कुराहट ही जुदा नहीं हो रही थी। विशा खामोश थी, लेकिन इस रिश्ते पर नाखुश भी नहीं थी कि ये रिश्ता उसकी माँ की पसंद का था। वो बात तय होने के दो दिन बाद आज ऑफिस आई तो काफ़ी काम पेंडिंग उनकी नज़र कम का मुंतज़िर था। फरियाल का खिज़र से और विशा का सारिम से सामना नहीं हुआ था और वो दोनों इस बात पर शुक्र अदा कर रही थीं। इत्तफाक से अरसलान भी कल से दुबई गया हुआ था बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में, तो उसका भी सामना मुमकिन ना था। वैसे भी वो अब सारिम की शक्ल नहीं देखना चाहती थी। दूसरी तरफ फरियाल इस नए रिश्ते के जुड़ने की वजह से खिज़र से एक झिझक सी महसूस कर रही थी और दूसरी तरफ वो कुछ उससे नाराज़ भी थी कि उसने पहली मुलाकात में उससे अपने बारे में झूठ बोला था कि वो ऑफिस का एम्प्लॉय नहीं है, हालांकि वो उनके ऑफिस का सेकंड बॉस था। छुट्टी का वक्त करीब था। उसके हाथ तेज़ी से कीबोर्ड पर चल रहे थे। अपना काम मुकम्मल करते उसने हेड ऑफिस मेल की और रिलैक्स सी गर्दन के पिछले हिस्से को नरमी से दबाने लगी। जब ही एक मखसूस खुशबू उसे अपने आसपास महसूस हुई तो उसने घबरा कर आंखें खोल दी थीं। खिज़र को अपनी जानिब बेखुदी से तकता पाकर उसने खफगी से अपनी नज़रें उसकी जानिब से फेर फेरी और डेस्क से अपना सामान समेटने लगी, जबकि उसके नाराज़गी के इस क्यूट से इजहार पर खिज़र के लबों को खूबसूरत मुस्कुराहट ने छुआ था। वो उसकी नाराज़गी के असबाब से वाकिफ़ जो था। माफ़ी मिलने के इम्कान कितने फ़ीसद हैं? टेक छोड़कर उसने फरियाल की जानिब पेशकदमी की थी। काई कलर के पैंट कोट में अपनी छा जाने वाली शख्सियत के साथ वो फरियाल की जानिब आकर ठहरता, उसका दिल बुरी तरह धड़का गया था। उसका एक हाथ मेज़ पर टिका था, जबकि दूसरा हाथ वो कुर्सी पर जमाए तकरीबन उसे अपने हसार में लेता गंभीर लहजे में गोया हुआ था।
एक फ़ीसद भी नहीं। बमुश्किल लहजे की कपकपाहट पर काबू पाते वो हनूज़ उसी अंदाज में गोया हुई थी। चलो ठीक है, तुम नाराज़ ही रहो। अब मैं तुम्हें शादी के बाद ही मनाने वाला हूँ। अभी अगर मैंने मनाया तो तुम कहीं बेहोश ही ना हो जाओ। उसके कान में सरगोशी करते उसने हाथ बढ़ाकर उसके बालों की लट को हाथ बढ़ाकर कान के पीछे उड़सा। जिस बेबाकी से ये आपसे आपकी गाल को छूती है, मेरे दिल को आग में समझो झोंक देती है। उसके चेहरे पर फूंक मारते वो अच्छे से उसकी जान निकाल गया था। पिस्ताई कलर के लिबास में सर पर दुपट्टा लिए भाप उड़ाते चेहरे के साथ हया से खुद में सिमटी वो खिजर के ज़ब्त को आजमा गई थी। अगर मैं यहाँ मज़ीद खड़ा रहा तो कसम खा कर कहता हूँ कि मेरे ईमान और रोज़े को शदीद ख़तरा लाहक हो जाएगा। ज़ुमाइनी से सरगोशी करते वो उससे फासले पर हुआ था, जबकि वो कुछ हवनक ज़दा सी उसकी जानिब देखने लगी थी कि खिजर सुल्तान की कही बात उसके सर के ऊपर से उतरी थी। देखो मत, उठ जाओ, आज मैं तुम्हें घर ड्रॉप करने वाला हूँ, फिर कल से तो तुम। वो एकदम बोलते बोलते खामोश हुआ था। ये सरप्राइज़ उसे घर से पता चलता तो अच्छा था। कल से क्या? वो बैग कांधे पर लटकाते चंबे से गोया हुई थी। कुछ नहीं। मुस्कुराती आंखों से उसकी जानिब देखते वो ज़ेरे लब मुस्कुराता उसे लिए कैबिन से बाहर निकल आया था। फरियाल की जानिब से उसे मैसेज मौसूल हुआ कि वो खिजर के साथ घर जा रही है, तो उसने जल्दी जल्दी अपनी चीज़ें समेटी और ख़ुद भी घर जाने के लिए रेडी हो गई। फरियाल तो जा चुकी थी, इसीलिए अब उसे खुद ही गाड़ी ड्राइव करते घर जाना था। सो वो लिफ्ट लेकर सीधी पार्किंग एरिया में आई, लेकिन अपनी गाड़ी के साथ टेक लगाकर खड़े सारम को देख एक पल को ठटकी, लेकिन उसे यूं बेशर्मों की तरह अपने सामने खड़ा देखकर उसका दिमाग पल भर में घूम गया था। वो तन फन करती उस तक पहुंची थी। मैंने तुम जैसा बेशर्मा और बुज़दिल इंसान आज तक नहीं देखा। किस मुंह से तुम मेरे सामने यूं मुंह उठाकर खड़े हो? वो बुरी तरह से चटकी थी। देखो, अम्मी इस रिश्ते पर कभी भी राज़ी नहीं होती। उसने जैसे उसे हमेशा वाला जवाब पेश करना चाहा तो वो गुस्से में उसकी बात काट गई। शर्म से डूब मरो तुम। जब तुम ये बात शुरू से जानते थे तो क्यों मुझे हाथ पकड़ के इस रास्ते पर लाए तुम? एकदम ही उसने आप एक खोते उसे गिरेबान से दबोचा था। अपने ही खानदान की लड़की के साथ टाइम पास करते रहे और फिर आखिर में मासूम बन रहे हो। लानत है तुम पर। बुरी तरह तैश में आते उसने सारिम को बुरी तरह पीछे धकेला तो सारिम की अना बिलबिला उठी। उसे सच का आईना बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने तैश में आकर उसे थप्पड़ मारना चाहा तो किसी ने उसका हाथ सख्ती से पकड़कर इतनी ज़ोर से मोड़ा कि सारिम की चीखें निकल गईं, जबकि पलवशा तो गोया पत्थर का मुजस्समा बन गई थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि सारिम ने उस पर हाथ उठाया है। फरी और जोई उसे कहती नहीं कि सारिम अच्छा इंसान नहीं है, वो उसके साथ ईमानदार भी नहीं है, लेकिन वो तो अंधी हो गई थी। उसकी आंखों पर मोहब्बत ने पट्टी जो बांधी थी, लेकिन अच्छा हुआ कि इस मोहब्बत की काली पट्टी
उसकी मोहब्बत की काली पट्टी भी आज खुल गई। वो आंसू भरी आंखों से सामने का मंजर देख रही थी। अरसलान खानजादा ने सारिम का ग्रेबान पकड़ रखा था। तुम मर्द कहलाने के लायक नहीं हो। एक औरत पर हाथ उठा रहे थे तुम, और औरत भी वो जिससे मोहब्बत के दावेदार रहे तुम। उसने शदीद तैश में आते अपना हाथ उठाया और सारिम उसका ताकतवर थप्पड़ खाता एकदम ही पीछे की जानिब जा गिरा था। अरसलान उस पर फिर झपटा और पै दर पै कई थप्पड़ों से उसका चेहरा सुर्ख कर डाला। उसके ज़ोरदार थप्पड़ खाकर सारिम का होंठ भर चुका था, जबकि वो हाल से बेहाल वहीं सड़क पर पड़ा खून थूक रहा था। पलवशा मेरी होने वाली बीवी है, तो आज के बाद तुम मुझे उसके आसपास भी नज़र आए तो फिर तुम दुनिया में कहीं नज़र नहीं आओगे। उसका चेहरा अपने आहिनी हाथ में दबोचे उसने एक झटके से सारिम का चेहरा छोड़कर अपने गार्ड्स को इशारा किया, इसे उठाकर ऑफिस से बाहर फेंको, आज के बाद ये मुझे यहाँ नज़र नहीं आना चाहिए। सारिम पर एक कहर आलूद नज़र डाले वो पलवशा की जानिब बढ़ गया जो अभी तक साकसी खड़ी थी। अरसलान खानजादा को उसकी अबतर हालत देख अचानक ही उस पर तरस आया था। विशा, उसने शीरी लहजे में उसका नाम पुकारते जैसे ही उसके सर पर हाथ रखा, विशा टूटी डाल की तरह उसके सीने पर सरकती फूट फूट कर रो पड़ी। जो आंसू चंद दिनों से उसकी आंखों में कैद थे, उन्हें आज उसने उन्हें आज़ाद छोड़ दिया था। वो अपनी मोहब्बत के मरने का गम आज ही मना लेना चाहती थी। अरसलान ने भी उसे खुलकर रोने दिया था। वो कुछ देर पहले ही दुबई से लौटा था और एयरपोर्ट से सीधा अपने ऑफिस पलवशा से मिलने आया था, लेकिन गाड़ी से निकलते ही उसकी नज़र पहले सारिम पर पड़ी जो पलवशा की गाड़ी के पास खड़ा था। फिर उसकी नज़र पलवशा पर गई जो पहले उसे देख ठिठक कर ठहरी, फिर अपना गुस्सा जाहिर कर गई। अरसलान खानजादा पिलर की आड़ में उनके बीच की सारी गुफ्तगू सुनता रहा, लेकिन जैसे ही पलवशा ने सारिम को पीछे धकेला तो वो तेज़ी से आगे आया। उसी वक्त सारिम ने उस पर हाथ उठाया जिसे वो सिरत से थाम गया था। पलवशा बस करें, ऐसे शख्स के लिए आंसू बहाना तो आंसुओं की तौहीन है। अरसलान खानजादा की संजीदा आवाज़ पर उसे अपनी पोजीशन का ख्याल आया। वो उसके सीने से लगी खड़ी थी जबकि उसका हाथ पलवशा के सर पर था। वो सिरत से पीछे होती अपना पर्स खोलने ही लगी थी कि उसकी नज़रों के सामने अरसलान खानजादा ने अपना रुमाल कर दिया, जिसे थाम कर वो जल्दी जल्दी अपना तर चेहरा खुश्क करने लगी। मैं इस शख्स के लिए कभी आंसू नहीं पाऊंगी जिसकी ज़िंदगी में मेरी कोई वक़्त ही ना हो। ये आंसू मैंने अपनी कम अक्ली पर बहाए हैं। इस मर्तबा वो बोली तो उसका अंदाज़ संजीदा जबकि लहजा अफसोस भरा था। मैं अपने सामने खुद ही शर्मिंदगी महसूस कर रही हूँ और शायद ये शर्मिंदगी सारी उम्र मेरे साथ रहे। दिल गिरफ्तगी से कहती वो अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ने लगी थी कि अरसलान खानजादा ने उसकी कलाई थाम कर उसे रोक दिया और ख़ुद उसके मद्दे मुकाबिल आकर उसकी आंखों में देखने लगा।
मेरी मोहब्बत और मेरे प्यारे प्यारे बच्चों के होते हुए आपके पास कोई और शय नहीं रह पाएगी, ये मेरी गारंटी है। नरमी से उसका गाल सहलाते उसने जिस अंदाज में ये बात कही थी, पलवशा का दिल यकबारगी बड़े ज़ोरदार अंदाज में धड़क उठा था। उसने घबरा कर उससे दूर होना चाहा, लेकिन अरसलान खानज़ादा ने ऐसा होने नहीं दिया। नरमी से उसके हाथ से रुमाल लेकर उसने उस रुमाल को अपनी कोट की अंदरूनी जेब में रख लिया तो उसकी इस हरकत पर वो कान की लौ तक सुर्ख पड़ी थी। आइए मैं आपको घर छोड़ दूँ। उसी लिए वो अपनी गाड़ी की सिमत बढ़ने लगा। हक से उसका हाथ पकड़े उसने गाड़ी की पिछली सीट पर उसे बिठाया और ख़ुद भी उसके साथ बैठकर गाड़ी का डोर लॉक किया। तो दूसरे ही लम्हे ड्राइवर ने गाड़ी सुबकरवी से वहाँ से निकाल ली थी। काफ़ी देर खामोशी से गुजरी तो पलवशा ने नज़रें उठाकर खुद से फासले पर बैठे अरसलान खानज़ादा की जानिब देखा तो दिल धक से रह गया। वो उसे ही देख रहा था पूरी तवज्जो और फुर्सत से। उसने घबरा कर अपनी नज़रें फेर ली थीं। गाड़ी उसके घर के गेट के सामने ठहरी तो ड्राइवर ने हॉर्न दिया था। इससे पहले कि वो लॉक खोल कर गाड़ी से उतरती, उसने सिरे से पलवशा की कलाई थामी तो उसने घबरा कर उसके खूबरू चेहरे की जानिब देखा था।
पंद्रह दिन बाद ये चांद चेहरा नज़र आएगा, बस इसीलिए मैं इस चांद चेहरे को अपनी नज़रों में बसा रहा था। गंभीर सरगोशी करते उसने पलवशा के हाथ पर दबाव डालकर जैसे ही उसकी कलाई आज़ाद की, वो सिरत से गाड़ी से उतरती खुले गेट से घर के अंदर दाखिल हो गई थी, जो गाड़ी का हॉर्न सुनकर घर के गार्ड ने खोल दिया था। वो घर के अंदर आई तो वहाँ रखे फलों और मिठाइयों के टोकरों ने उसे अरसलान खानज़ादा की बात अच्छे से समझा दी थी। आज से पंद्रह दिन बाद ईद के तीसरे दिन उन तीनों का निकाह था और रुखसती की डेट फाइनल हो गई थी। रुखसती में उनकी तरफ के मुख्तसर लोगों ने आना था, लेकिन वलीमा ग्रैंड पैमाने पर रखा गया था। जहेज़ लेने से उन्होंने इनकार कर दिया था और हर चीज़ में सादगी को ऊपर रखा था। शादी के अखराजात से बचने वाले पैसे वो लोग ईदी फाउंडेशन को देने वाले थे। ताक रातों का अशरा शुरू हुआ तो उन लोगों की इबादत का दौरानिया भी बढ़ गया था। वो तीनों ही अपनी आने वाली ज़िंदगी को लेकर पुरसकून थीं कि उन्होंने सब कुछ अपने रब पर छोड़ दिया था। यकीनन उसके फ़ैसले ज़्यादा अच्छे होते हैं। इस दौरान उन्होंने ऑनलाइन ज़रूरत की शॉपिंग की थी। बरी तो सारी लड़के वालों की तरफ से आनी थी, सो वो पुरसकून होकर ज़्यादा वक्त इबादत को दे रही थी। वो तीनों नक्सक से तैयार अजीम अहमद से अपनी ईदी वसूल रही थीं, जबकि दादी अपनी पोतियों को मुस्कुराती नज़रों से देखती एकदम आबदीदा हो गईं तो रुबाब बेगम ने उन्हें गले से लगा लिया था। अम्मा आप क्यों रो रही हैं, अब तो खुशियों के दिन शुरू हुए हैं। वो प्यार भरे अंदाज में उन्हें तसल्ली देने लगी कि वो उनका हाल अच्छे से जानती थीं।
उनकी जान बसी थी अपनी पोतियों में और उन्हीं के दूर जाने के ख्याल से वो कुछ अफसरदा थी। दादी, अगर आप यूं ही करेंगी तो हम शादी से इनकार कर देंगे। पलवशा जज्बाती होकर हमेशा की तरह गलत वक्त पर गलत बात बोल गई, जिसके जवाब में रुबाब बेगम के करारे थप्पड़ ने उसकी तवाज़ो की थी। अम्मी, शादी होने वाली है मेरी। वो खफा होती अपना बाजू सहलाने लगी थी। शादी होने वाली है तो अकल के नाखून लो, जो मुंह में आया बस बोल दिया, ख़त्म करो ये अपनी आदत। वो अच्छे से उसे डपटती सुमैरा बेगम के साथ किचन की जानिब बढ़ गईं ताकि मुलाजमा के साथ टेबल सेट करवा सकें। मेरी बच्ची बुरा नहीं मनाओ, वो माँ है और माँओं की अपनी फ़िक्रें होती हैं। जब तुम खुद माँ बनोगी ना, फिर ये बात समझोगी। दादी की खुली डुली सी बात ने उसके चेहरे को सुर्ख कर डाला था, जबकि फरिया और जोई भी दबे दबे अंदाज में खी खी कर रही थीं। अजीम साहब के कोई दोस्त ईद मिलने आए थे तो वो ड्राइंग रूम की जानिब चल दिए थे, जबकि वो तीनों दादी पोती सिटिंग एरिया में बैठी अपनी गप्पे हाँक रही थीं। इस दौरान उन तीनों के नंबर्स पर उन तीनों के नंबर्स से Eid Mubarak के मैसेजेस उन्हें मौसूल हुए थे। साथ दिल वाले बहुत सारे इमोजीज भी थे। फरियाल तो इस मैसेज को देख धीरे से मुस्कुराते खिज़र को रिप्लाई देने लगी थी। पलवशा ने मैसेज देखकर फ़ोन एक तरफ डाल दिया था, जबकि जोया ने उस मैसेज को यूं घूरा था जैसे वो शोज़ब सुल्तान खुद हो। ईद का दूसरा दिन सारा दिन भी काफ़ी मसरूफ़ रहा कि इसी शाम उनके घर ढोलकी रखी गई थी तो मेहमानों की आमद और रफ्त शुरू हो चुकी थी। एक तरफ लड़कियां शुगन के गीत गा रही थी तो दूसरी तरफ उन तीनों की मेहंदी लग रही थी। ढोलकी में मिसेस हैदर भी अपनी बेटियों के साथ शामिल थीं। असल में उनके आने का मकसद सुनगुन लेना था और जब उन्हें लड़कों के बारे में सब पता चल गया तो वो जल भुन गई। उनकी अपनी बेटियों के लिए ढंग के रिश्ते नहीं मिल रहे थे और यहाँ उन तीनों लड़कियों के बकौल उनकी लॉटरी निकल आई थी। ख़ासकर उनकी बरी देख तो वहाँ मौजूद सब लोगों की आंखें खैरा हो गई थीं, जो इबाद और उसकी बीवी लेकर आए थे। उनके साथ जाबी भी था, जिसने एक लम्हे को भी अपनी हरमाइनी को अकेला नहीं छोड़ा था। वो तो घर जाना ही नहीं चाह रहा था, लेकिन इबाद उसे पटा कर बड़ी मुश्किलों से वापस लेकर गया था। रात गए तक ये महफिल चलती रही, लेकिन वो तीनों थक हार कर अपने अपने कमरों में सोने के लिए जा चुकी थीं। वैसे भी कल का दिन बहुत मसरूफ़ होने वाला था, तो उन्हें आराम की अशद ज़रूरत थी। वो तीनों सुर्ख लहंगे में रिवायती दुल्हनापे का रूप लिए बला की हसीन लग रही थी। दादी ने तो उनकी नज़र उतार कर फ़ौरन ही सदका भी दे डाला था। रुबाब बेगम की बार बार आंखें भर आती थीं तो वहीं अजीम साहब और उनकी बेगम का भी यही हाल था। जहां वो अपने फ़र्ज़ की अदायगी पर खुश थे तो वहीं अपनी लाडलियों के पराये हो जाने पर कुछ अफसरदा भी नज़र आ रहे थे। निकाह की रस्म के बाद उन तीनों को अपने अपने दुल्हाओं के पहलू में लाकर बिठाया गया था। ब्लैक शेरवानी में उन तीनों की शानदार शख्सियत ने हर एक को मेस्मराइज़ किया था। उन तीनों की जोड़ी गोया सब ही चांद सूरज की जोड़ी कह रहे थे।
उनके घर के लॉन में खूबसूरती से शादी की सेटअप अरेंज किया गया था, जहां उन तीनों दुल्हनों के एहसासात अजीब से हो रहे थे। वहीं वो तीनों दुल्हा सरशार से अपनी मोहब्बत को अपने पहलू में लिए बैठे थे। मुख्तसर फ़ोटो शूट के साथ ही खाना खोल दिया गया था। जावी इस दौरान जोया के हाथ पकड़े उसके साथ साथ रहा था। बस फ़ोटो शूट के वक्त वो कुछ देर के लिए जोया से दूर हुआ, लेकिन उसने अपनी भी काफ़ी पिक्स जोया के साथ बनवाई थीं। डिनर के फ़ौरन बाद ही रुखसती की रस्म अदा की गई तो सबकी दुआओं तले नम आँखों के साथ वो रुखसत हुई थीं। खिज़र और शोज़ब उन दोनों को रुखसत करवा कर अपने साथ लाए थे तो वहीं अरसलान खानज़ादा पलवशा को रुखसत करवा कर अपने घर पर लाया था। उसके साथ इबाद और उसकी बीवी भी थी, जबकि लुबना बेगम उन दोनों भाइयों के साथ गई थीं ताकि दुल्हनों का अच्छे से welcome हो सके। इबाद अरसल के साथ सिटिंग एरिया में बैठा मुसलसल उसे तंग किए जा रहा था। जिस लड़की ने तुझे शरबत से नहला दिया था वो ही लड़की आज तेरे बेडरूम में बैठी है। संभल के जाना, कहीं आज पानी से ना तुझे नहला दे। आज मेरा दिन है। आज अरसलान खानज़ादा उसे अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगोने का पक्का इरादा रखता है। तू रो तू रो चलकर। बेबाकी से कहते उसने एक आँख का कोना दबाया तो इबाद ने झेप कर उसके मुक्का जड़ दिया। बहुत ही बेशर्म इंसान है तू। चले इबाद। इससे पहले कि ऐसा कोई जवाबी कार्रवाई करता, इबाद की वाइफ वहाँ चली आई थी। चलो अब हम चलते हैं, इंशाअल्लाह कल मुलाकात होती है। अरसलान खानज़ादा से मिलकर वो अपनी मिसेस को लिए वहाँ से निकल आया था। पीछे अरसलान ने अपार्टमेंट का डोर लॉक किया और सरशार सा अपने बेडरूम की जानिब बढ़ गया। ये एक हाई क्लास अपार्टमेंट था जिसकी अंदरूनी बनावट बिल्कुल किसी बैंगलोर की जैसी थी। उसने बेडरूम में कदम रखा जो रोमानवी मंजर पेश कर रहा था। पलवशा फूलों से सजी सेज पर बैठी खुद भी फूलों का हिस्सा मालूम हो रही थी। उसने अपनी शेरवानी उतार कर सोफे पर रखी और महकते जज्बातों के साथ बेड की जानिब बढ़ गया। उसके बेड पर बैठते ही वो खुद में सिमट सी गई थी। दिल अलग पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को बेताब था। अरसलान खानज़ादा ने हाथ बढ़ाकर उसका घूंघट उलट दिया तो गोया हर शय जैसे थम सी गई। उसने कुर्ते की जेब में हाथ डालकर एक खूबसूरत सा मखमली केस बाहर निकाला और उसे खोलकर उसमें से हार्ट शेप का एक बेशकीमती नेकलेस निकाला। इजाज़त है? गंभीर लहजे में वो उसे इजाज़त तलब करता उसके वजूद में सनसनी सी दौड़ा गया। मुझे कुछ कहना है। वो बामुश्किल लहजे को मजबूत बना पाई थी, जबकि नज़रें हनूज़ झुकी मुकाबिल के सब का इम्तिहान ले रही थीं। दिल तो चाह रहा था कि हर चीज़ बालाए ताक रख कर उसे बाहों में भर ले, लेकिन अभी उसे पलवशा हर शय से अजीज़ थी। जब भी वो उसका हाथ थामे उसे बोलने की इजाज़त दे गया था और ख़ुद मज़े से उसकी गोद में सर रख कर लेट गया था। मैं मुंतज़िर हूँ। आंखें मूंदे वो उसके हाथ पर दबाव बढ़ा गया तो वो झिझक कर बमुश्किल बोल सकी। I am sorry. उसके माफ़ी मांगने पर उसने पट से आंखें खोली और सिरे से उठकर बैठ गया। किस चीज़ की माफ़ी? उसका अंदाज़ अज़ हद संजीदा हुआ था।
मैंने उस दिन आप पर शरबत गिरा दिया था। बच्चों की तरह मासूमियत से अपनी गलती का एतराफ़ करती वो गोया उसका दिल लूट गई थी। अरसलान बेइख्तियार होता एकदम ही उसे सीने में भेज गया। माय लव, आप पर तो सात खून माफ़, तो प्लीज़ शर्मिंदा मत हो। उसके सर पर बोसा देते वो गोया उसका मान बढ़ा गया था। सच में वो एक आला ज़र्फ इंसान था। सारिम को लेकर ना उसने उससे कोई बात की थी और ना ही कोई ताना मारा था। इस लम्हे उसे अपनी माँ के उस फैसले पर फ़ख्र हुआ था। वो तुम वो तो अपनी कमअक्ली में हीरा छोड़कर चमकता पत्थर उठा रही थी, लेकिन उसकी माँ ने ये फैसला करके उसे एक बेहतरीन जीवन साथी दे दिया था। आप बहुत अच्छे हैं अरसल, मैं बेशक आपसे वैसी मोहब्बत नहीं करती जैसे आप करते हैं, मगर मैं तमाम उम्र आपकी वफादार रहूँगी। लेकिन आप जिस कदर प्यारे दिल के मालिक हैं तो मुझे लगता है कि मैं बहुत जल्द आपकी मोहब्बत में गिरफ़्तार हो जाऊँगी। शर्म से चूर लहजे में कहते वो गोया अरसलान खानज़ादा को सारे आलम की खुशियाँ सौंप गई थी। उसने नरमी से उसे खुद से जुदा किया और उसके माथे पर प्यार देते पूरे हक से उसके गले में नेकलेस पहना दिया। I love you. उसने पलवशा के दिलकश वजूद को अपनी आगोश में समेट लिया था। अब उसका इरादा सच में उसे अपनी मोहब्बत की बारिश में भिगोने का था। खिज़र अपने कमरे में दाखिल हुआ तो ठिठक गया। जावी अपनी हरमाइनी के साथ बातें करते करते थक कर वहीं सो गया था, जबकि जोया प्यार से उसके बालों में हाथ फेरते मुस्कुराती नज़रों से उसे देख रही थी। इतनी इनायत मुझ पर भी कर डालें, मैं भी आपकी मोहब्बत भरी निगाह का मुंतज़िर हूँ। उसकी शोख आवाज़ सुनते जोया ने करंट खाकर उसकी जानिब देखा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो खड़ूस यूं शोख भरी बातें भी कर सकता है। आपको यकीन दिलाने के लिए मेरे पास बहुत से तरीके हैं, लेकिन पहले मैं उन हज़रत को आंटी के पास छोड़ आऊँ, वरना तो उन्होंने मेरी गोल्डन नाइट को ख़राब करने की अच्छे से ठानी थी। उसके दिलकश रूप को नज़र में बसाए वो उसकी नाक की नत को धीरे से छूता, उसे शौक पर शौक देता, एहतियात से जावी को बाहों में उठाए वहाँ से निकल गया था। लुबना बेगम जावी की वजह से ही आज वहाँ रुकी थीं। कुछ देर में उसकी वापसी हुई तो उसने पहले डोर लॉक किया और फिर अपनी शेरवानी उतार कर हैंग करता, बालों में हाथ फेरता शर्मसार सा उसके करीब गिरने के से अंदाज में बैठा तो वो उसे हैरान परेशान नज़रों से देखने लगी। आज तो इस अकड़ू के रंग ढंग ही जुदा थे, जबकि वो खामोश सा बस प्यार भरी नज़रों से उसे देखे जा रहा था। जबकि वो उसकी नज़रों के इर्तिकाज़ से नर्वस होती अचानक अपना हिनाई हाथ उसकी आंखों पर रख गई तो वो खूबसूरती से मुस्कुरा कर उसके हाथ थाम कर अपने लबों से लगा गया। दूसरी तरफ इस पहले अनोखे लम्स ने जोया के दिल पर अजीब सी छाप छोड़ी थी। वो एकदम उठकर बैठा और उसका दुपट्टा उसके सर से अलग करते उसने साथ माथा पट्टी भी हटा दी और उसकी चोट के निशान को नरमी से चूम गया। फिर उसने अपना ये अमल कई मरतबा दोहरा कर जोया की जान हलकान कर डाली थी। उसने घबरा कर शोज़ब का बाजू दबोचा तो उसने एकदम ही उसे अपनी बाहों में भेज लिया। मैं बहुत डर गया था सोया, तुमने मेरी खातिर ख़ुद को ख़तरे में डालकर गोया पूरे शोज़ब सुल्तान को अपना ग़ुलाम बना डाला। मैं जो तुमसे पहली मुलाकात में चिढ़ बैठा था, तुम्हें होश से बेगाना देख मेरी सांसें सीने में उलझ गई थीं। मैं तुम्हारे दूर जाने के खौफ से गोया मरने लगा था। वो जो जो बोल रहा था जोया को हैरानगी के समंदर में जैसे टिबो रहा था। तुम्हारे होश में आने के बाद मैं तुम्हें सीने से लगाकर अपना खौफ कम करना चाहता था, लेकिन मैं हक नहीं रखता था, इसीलिए रुखसती तक का इंतज़ार किया ताकि तुम्हें बाहों में लेकर बता सकूं कि तुम मेरे लिए कितनी ज़रूरी हो। शोज़ब सुल्तान की पहली और आखिरी मोहब्बत जोया शोज़ब सुल्तान है, मेरे जीने की वजह और मेरे बेसुकून दिल का करार। वो इजहार करते करते बहकने लगा तो वो कसमसा कर उसे होश दिला गई थी। उसने पुरशौक नज़रों से उसके हया से सुर्ख पड़ते चेहरे को देखा और हाथ बढ़ाकर साइड दराज से एक मखमली रुमाल निकाल कर उसे खोला और उसमें से खूबसूरत सी चांदी की पायल की जोड़ी निकाल कर उसका लहंगा हल्का सा ऊंचा किया और बारी बारी वो दोनों पायल की जोड़ी उसके पैरों की जीनत बना दी और नरमी से उसके अंगूठे को ज़ख्म को धीरे से छू गया तो जोया ने घबरा कर अपने पाँव समेट लिए। आप पर हमला करने वाले मुजरिम पकड़े गए? खुद से तवज्जो हटाने को उसने बात बदल डाली तो उसकी मासूमियत भरी चालाकी पर फिदा होता दिलकशी से मुस्करा दिया था। वो हमला आवर लोहे की सलाखों के पीछे हैं और बहुत जल्द उन्हें सज़ा भी मिल जाएगी, लेकिन आज की रात हम सिर्फ अपनी बातें करेंगे। मैं अपने दिल की कहूँगा और तुम अपने दिल की कहना, बल्कि मेरे दिल की ज़्यादा सुनना, क्योंकि वो क्योंकि ये बेताब सा है। गंभीर लबो लहजे में कहते उसने एक मरतबा फिर उसे अपनी बाहों में समेटा तो वो घबरा कर मज़ीद उसी में सिमट गई। शोज़ब वो पहला मर्द था जिसने उसके दिल की सरज़मीन को फ़तह किया था और उसे यकीन था कि इस खूबसूरत दिल के मालिक इंसान के साथ उसकी ज़िंदगी खूबसूरत तरीन होने वाली थी। खिज़र ने कमरे में दाखिल होते ही कमरा लॉक किया और तेज़ी से शेरवानी उतार कर सोफे पर उछालता सिरस से बेड पर फरियाल के पहलू में गिर सा गया तो वो हवास बाख्ता सी अपना घूंघट उलटती उसे देखने लगी थी। क्या हुआ, तबीयत तो ठीक है आपकी? वो उसे आंखें मूंदे पड़े देख परेशानी से गोया होती मेहंदी चूड़ी से सजा हाथ उसके बाजू पर रख गई, लेकिन मुकाबिल की पोजीशन हनूज रही। वो भी इसी तरह बगैर हरकत के पड़ा हुआ था। खिज़र?
रुहानसी आवाज़ में जैसे ही उसने मुकाबिल का नाम पुकारा, उसने पट से आंखें खोली और सिरत से उठकर पलक झपकते उसके शोल्डर पर दोनों हाथ जमाए, उसे पीछे की जानिब लिटाकर अपने हाथ उसके दाएं बाएं बेड पर यूं जमा गया गोया वो उसके हसार में मुक़य्यद हो गई, जबकि वो बेचारी हक तक दुलनापी का लिहाज भूले उसे हैरानगी भरी नज़रों से पटर पटर देखती खिज़र के दिल की दुनिया को तय बाला कर गई थी। उसने झट दिल की कहे पर लब्बैक कहते उसके गालों की लाली चुराई तो उस लम्स की तपिश ने उसके गाल मज़ीद दहका दिए। खिज़र की हयात यकीन दिला रहा था ख़ुद को कि तुम ता हयात मेरी हो चुकी हो। लोग तो मोहब्बत में आग का दरिया पार कर लेते हैं, लेकिन मुझे देखो, मैंने रब से तुम्हें मांगा और उस रब ने मेरी दुआ रद्द नहीं की। गंभीर सरगोशी करते खिज़र ने हाथ बढ़ाकर उसके माथे की बिंदिया एक तरफ की और झुककर उसके माथे पर प्यार दिया तो फरियाल अपनी सांसें तक रोक गई। तुम कुछ कहोगी नहीं? नरम गोई से कहते उसने फरियाल का दुपट्टा उसके सर से रिमूव किया तो वो झिझक कर नज़रें झुका गई। मैं क्या कहूँ? वो कुछ अटक कर बोलती काफ़ी नर्वस थी। यही कह दो कि खिज़र आप बहुत वजी लग रहे हैं, आपको देखकर मेरे दिल की धड़कनें काबू में ही नहीं आ रही। उसके कान के झुमके निकाल कर ड्रेसिंग टेबल पर रखते उसने फरियाल के कान की सुर्ख पड़ती लौ को सहलाया तो वो ख़ुद में ही सिमट गई। आप तो हमेशा से ही हैंडसम रहे हैं। वो इतना आहिस्ता बोली कि वो बमुश्किल सुनता खूबसूरती से मुस्कुरा दिया था। अच्छा जी, लेकिन कभी आप जनाब ने बताया नहीं। ज्वेलरी के बाद वो अब उसकी कलाइयों से चूड़ियाँ उतार रहा था। हर बात बताने की नहीं होती। उसके दामन बचाने पर खिज़र हल्का सा झुका और उसकी थोड़ी को चूम कर फिर से अपना काम करने लगा, जबकि फरियाल की धड़कनें मज़ीद मुंतशिर हुईं। बिल्कुल, हर बात बताने की नहीं होती। जैसे आपकी धड़कनें इस वक्त महव रक्स हैं, लेकिन आपके लब खामोश हैं। उसके लबों की सुर्खी को अपनी पोर पर समेटते वो उसे बुरी तरह हया से मगलूब कर गया तो वो दोनों हाथ चेहरे पर रखती एकदम से उसकी तरफ से करवट बदल गई थी, जबकि उसकी इस जानलेवा अदा पर खिज़र का नरम कहका उसकी समाअत की नज़र होता उसके लबों पर शर्म की मुस्कान बिखेर गया था। क्या मैं इसे इजाज़त समझूं? उसके बालों की महक को सांसों में बसाते खिज़र का लहजा बहका सा था। वो उसकी तमाम चूड़ियाँ और अंगूठियाँ उतारने के बाद उसके नज़दीक हुआ और हाथ बढ़ाकर उसके मरमरी हाथ की कलाई थाम कर अपनी पॉकेट से डायमंड की रिंग निकाल कर उसके हाथ की तीसरी उंगली की जीनत बनाता उसके हाथ की पुश्त को चूम गया। कैसी लगी? नरमी से उसका रुख अपनी जानिब करते वो पूरी तरह उसी की जानिब मुतवज्जा था, जो उसके सवाल करने पर अपने हाथ की उंगली में सजी उस खूबसूरत रिंग को देखती नरमी से मुस्कुराई थी। आपकी तरफ से मिलने वाला ये हसीन तोहफ़ा मुझे हर शय से बढ़कर अजीज़ है। शर्म की अंदाज में कहते उसने रिंग को अपने लबों से छुआ तो खिज़र मज़ीद उसे अपने करीब कर गया। Not fair यार, इस किसका हकदार खिज़र सुल्तान था। मसनूई रोब जमाए खिज़र ने उसे आंखें दिखाई थीं। खिज़र तंग मत करें। वो उसकी नज़रों के शौक़ तकाज़े जानकर उसके सीने में पनाह ले गई तो उसने हंसते हुए बड़ी मोहब्बत और तवज्जो से उसे मज़ीद ख़ुद में समो लिया था।
दो दिन बाद शहर के सबसे बड़े होटल में बड़े पैमाने पर उन तीनों के वलीमे की तकरीब मुनक्किद की गई थी। हर एक चेहरा खुशी से खिल रहा था। मीडिया से लेकर हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग वहाँ मौजूद खुशगपियों में मसरूफ़ थे। तो वहीं सारम हैदर दूर कोने में बैठा हसरत भरी नज़रों से पलवशा का चमकता दमकता रूप देख रहा था। स्काई ब्लू मैक्सी में वो आसमान से उतरी हूर लग रही थी। नेवी ब्लू कोट पैंट में मलबूस खिज़र के पहलू से लगी उसके चेहरे की खुशी देखने लायक थी। अपनी बुज़दिली और कम हिम्मती की वजह से वो आज इस हीरे से महरूम हो चुका था, जिसका दुख उसे तमाम उम्र ही रहना था। फरियाल ने डल गोल्डन कलर की मैक्सी ज़ेब तन की थी तो वहीं खिज़र ने ब्राउन कलर का कोट पैंट पहना हुआ था। वो किसी न किसी बात पर कोई शोख जुमला अदा कर देते थे, जिसके बाद वो झेप कर मुस्कुरा देती थी। इस रूप में वो बला की हसीन लगती खिज़र को किसी और जानिब मुतवज्जह होने ही नहीं दे रही थी। दूसरी तरफ सिल्वर कलर की मैक्सी में जोया की छाप ही निराली थी, जबकि शोज़ब ग्रे कलर के पैंट कोट में हर एक की निगाह का मरकज़ था। इस दौरान जावी के नन्हे हाथों ने एक पल को भी अपनी हरमाइनी का हाथ नहीं छोड़ा था। वो मुस्तकिल उसके साथ साथ खुशी से चहक रहा था। जहाँ वो तीनों दुल्हन जहाँ वो तीनों दुल्हा महफिल के मरकज़ निगाह थे, तो वहीं वो तीनों दुल्हनें अपने जीवन साथी की जानिब से मिले प्यार और एतमाद की बदौलत बे इंतहा हसीन लग रही थीं। दादी तो बस उन्हें देख देख नज़र बद की दुआएं पढ़ रही पढ़ कर उन पर फूक रही थीं, जबकि वो सारी फैमिली मेम्बर्स एक ही टेबल पर बैठे अपने बच्चों के खुशी से जगमगाते चेहरों को देख खुद भी मुस्कुराते उनकी आने वाली बेहतरीन ज़िंदगी के के लिए दुआगो थे। जी दोस्तों, कैसे लगा आपको ये ईद स्पेशल मुकम्मल नावल? यकीनन पसंद आया होगा। तो जुड़े रहिएगा classic entertainment चैनल के साथ, जहाँ नए नए नॉवेल्स हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। Till then take care and अल्लाह हाफ़िज़।